Hello friends, this is Rahul, welcome to JRF Dreamers. So friends, आज की इस वीडियो में अगेन हम एक कंप्लीट यूनिट डिस्कस करने वाले हैं, that is unit number 9, legal aspects of business. So friends, अगर इसे प्रीवियस वीडियोस की बात की जाए तो मैं ऑलरेडी आपके साथ unit first unit 8 complete unit discuss कर चुका हूँ। होप सो आपने उन वीडियोस को भी देख लिया होगा। एंड आज की इस वीडियो में हम Unit 9 कंप्लीट डिस्कस करने वाले हैं। सो चलिए टाइम को वेस्ट किए बिना स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि हम मेजर टॉपिक्स को डिस्कस करने से पहले एक बार यूनिट का ओवरव्यू जरूर लेते हैं, ताकि हमें पता लग जाए कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन से टॉपिक्स जो है इंपॉर्टेंट हैं, ताकि हम उन पर ज़्यादा फोकस कर सकें। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आता है indian contract act 1872। तो पूरी यूनिट का जो बेस है वो indian contract act ही है, तो इसको भी हम अच्छे से करेंगे, इसमें से क्वेश्चन आ सकता है। उसके बाद हम बात करते हैं क्वासी कॉन्ट्रैक्ट। देखो नाम ही अलग से दे रखा है क्वासी कॉन्ट्रैक्ट। तो क्वासी कॉन्ट्रैक्ट जो है एक कहीं ना कहीं कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट है, लेकिन इसमें कुछ एलिमेंट्स मिसिंग होते हैं। That's why ये जो कॉन्ट्रैक्ट है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसमें से क्वेश्चन आ भी जाते हैं, एक दो बार क्वेश्चन आए भी हुआ है, तो इसको भी हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। उसके बाद आता है special contract act, contract of indemnity हो गया, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ bailment हो गया, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ pledge और कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी। तो चार कॉन्ट्रैक्ट में से एक क्वेश्चन तो पक्का है ही है, तो इसको भी हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम बात करते हैं doctrine of caveat emptor versus doctrine of caveat venditor. तो इन दोनों डॉक्ट्राइन्स जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कैविएट एम्प्टर का लास्ट टाइम भी आया था और कई बार क्वेश्चन आ चुका है, तो इनको भी हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम बात करते हैं नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881 और उसके टाइप्स। टाइप्स हम बात करें, चेक हो गया, बिल ऑफ एक्सचेंज हो गया, प्रोमिसरी नोट हो गया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको भी हम अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं कंपनीज एक्ट। देखो कंपनीज एक्ट जो है ना, ये काफ़ी वाइड टॉपिक है, मतलब हम ये नहीं कह सकते कि जिस तरह ऊपर के टॉपिक है ना नैरो टॉपिक्स हैं, इस तरह का एक ब्रॉड टॉपिक है, तो इसको भी हम डिस्कस करेंगे, लेकिन इतना डीप डाउन डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। अगर क्वेश्चन आया तो एक क्वेश्चन आ सकता है, बट फिर भी इंपॉर्टेंट ही मान के चलेंगे। उसके बाद हम बात करते हैं एलएलपी। एलएलपी 2009 में इसको इंट्रोड्यूस किया गया है, 8 और 9 में। सो, काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, मतलब पार्टनरशिप का ही टाइप है, लेकिन कंपनी के सारे एलिमेंट्स इसके अंदर हैं, मोस्टली एलिमेंट्स हैं, that's why ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो एलएलपी को भी हम डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद कंपटीशन एक्ट, कंपटीशन एक्ट के जितने भी प्रोविजंस हैं, फीचर्स हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी डिस्कस करेंगे। उसके बाद आता है आरटीआई, फिर आता है पेटेंट्स, ट्रेडमार्क एंड कॉपीराइट। तो पेटेंट्स, ट्रेडमार्क एंड कॉपीराइट्स तीनों जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स एक्ट, इसको भी हम डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद बात करते हैं gst, तो gst को भी हम क्या है इंक्लूड करेंगे। चलिए तो फ्रेंड्स स्टार्ट करें, चलिए चलते हैं। तो फ्रेंड्स अगर अभी, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, अगर आप NTA ugc NET commerce की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। आने वाले टाइम में आपको MCQ series जो है इसी चैनल पर मिलेगी और जो इस, इससे रिलेटेड जितना भी कंटेंट है इसी चैनल पर मिलता रहेगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करना, मोटिवेशन मिलेगा। कमेंट करना अगर आपको कहीं प्रॉब्लम आ रही है या फीडबैक देना चाहते हो तो कमेंट करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना। मैं आपके साथ कंटेंट शेयर कर रहा हूँ, प्लीज़ आपके साथ अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो जरूर शेयर करना। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, सबसे पहले बात करें indian contract act 1972। पहला क्वेश्चन तो हमारा यहीं से बन जाता है कि indian contract act कब इंट्रोड्यूस हुआ था, तो 1972।
चलिए पढ़ते हैं, पहले एक बार इंट्रोडक्शन जान लेते हैं इस कॉन्ट्रैक्ट की बेसिक इन्फॉर्मेशन क्या है। सबसे पहले indian contract act को इनेक्ट कब किया गया था? तो 25 अप्रैल 1872 को इस कॉन्ट्रैक्ट एक्ट को इनेक्टेड किया गया था। और उसके बाद कमेंस्ड कब हुआ था? 1 सितंबर 1872। ठीक है, तो दोनों डेट्स आपको याद रखने कि इसको इनेक्ट कब किया गया था और इसको कमेंस्ड कब किया गया था। इनेक्ट तो 25 अप्रैल को और इसको कमेंस्ड किया गया था 1 सितंबर 1872 को। It is applicable to all the states of India. अब तो जितने भी कॉन्ट्रैक्ट हैं, जितने भी एक्ट हैं वो सारे के सारे all over the India applicable हैं। ठीक है, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर को यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है, 28 स्टेट्स एट प्रेजेंट हमारे कंट्री में हैं। तो जो ये एक्ट है इसको सारे के सारे स्टेट में वैलिड है। The act as enacted originally had 266 sections. देखो एक चीज मैं आपको बता रहा हूँ, जितने भी सेक्शंस हैं काफी इंपॉर्टेंट हैं। मतलब कि कहते हैं ना कि जो सेक्शंस पूछे जाते हैं वो या तो आपसे इनकम टैक्स से पूछे जाएंगे या फिर, अ, Unit 9 से पूछे जाएंगे, legal aspects of business में से। तो उनके सेक्शंस काफी अच्छे से याद कर लेना, पहले ही वार्निंग दे रहा हूँ, एक बार नोट करते जाना। तो 266 सेक्शंस जो है इस एक्ट के अंदर हैं। Generally principles of law contract, जो लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड जो सेक्शंस है वो कौन से हैं? सेक्शन 1 से लेकर सेक्शन 75 तक जो है कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड हमारे सेक्शंस इंक्लूड किए जाते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं सेल ऑफ गुड एक्ट। तो सेल ऑफ गुड एक्ट कहाँ कहाँ इंक्लूड है? 76 से लेके 123 सेक्शंस के बीच में हम सेल ऑफ गुड एक्ट के रिगार्डिंग बात करते हैं। फिर स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स एक्ट की बात की जाए तो सेक्शन 124 से लेके सेक्शन 238 तक, and contract relating to partnership 239 से लेके 266 तक। तो इस तरह जो सारे सेक्शन से डिवाइड किए गए हैं डिफरेंट डिफरेंट, अ, कॉन्ट्रैक्ट्स के अंदर। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना। जनरली एमसीक्यू में आ सकता है कि जो मान लो ऐसे पूछा जा सकता है कि सेल ऑफ गुड एक्ट के सेक्शन जो है वो कहाँ से कहाँ तक बिलोंग करता है, तो 76 से लेकर 123 तक है। ऑप्शन में आपको चार कैटेगरी बना के दे दी जाएंगी। चलिए अब बात करते हैं एग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट की। ठीक है, अब एग्रीमेंट क्या होता है? देखो एग्रीमेंट जो है एक बेस होता है कॉन्ट्रैक्ट का। अगर एग्रीमेंट की बात की जाए तो मान लो मैंने अपने फ्रेंड को क्या है, मान लो मेरे फ्रेंड है, उसने उसको पैसे की अर्जेंट रिक्वायरमेंट थी, उसने कहा भाई मेरे को 500 रुपये उधार पे दे दे। मैंने कहा कोई बात नहीं, वो कहता 2-3 दिन बाद दे दूंगा, मैं कहा ले ले। अब यहाँ पे कोई एनफोर्सेबल तो नहीं है, अगर मान लो उसने 2-3 दिन बाद पैसे नहीं दिए या कभी भी नहीं दिए उसने, तो ऐसा तो नहीं है कि मैं उसके ऊपर जाके केस कराऊंगा। यार जस्ट उसको अर्जेंसी थी, फ्रेंड है, मैंने उसको दे दिए 500 रुपये ले ले, कोई बात नहीं, ना हमारे बीच में कोई रिटर्न एग्रीमेंट हुआ ना कुछ हुआ, जस्ट ये रिटर्न एग्रीमेंट नहीं हुआ हमारे बीच में, जस्ट ये नॉर्मली से एग्रीमेंट है, इनफॉर्मल एग्रीमेंट है। ठीक है, तो ये क्या है, एक एग्रीमेंट है। लेकिन अगर मान लो उसने मेरे से 50,000 रुपये मांग लिए और हम मैंने कहा कि भाई देख सीधी सीधी बात है, रिटर्न एग्रीमेंट करना पड़ेगा इसको, अगर कल को तूने अपनी या कोई चीज़ गिरवी रखवा ली, अगर तूने पैसे नहीं दिए तो मैं तेरे ऊपर केस भी कर सकता हूँ। ठीक है, तो ये क्या होगा, ये होगा हमारा कॉन्ट्रैक्ट। मतलब कि जब आपका agreement enforceable by law, law के अंडर आ जाता है, तब हम उसको क्या कहते हैं, कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं। तो एक कॉन्ट्रैक्ट, एक an agreement enforceable by law is a contract.
An agreement not enforceable by law is said to be void. अगर कोई एग्रीमेंट लॉ से, लॉ के थ्रू क्या है एनेक्टेड नहीं है तो वो क्या है वॉइड हो जाएगा। ठीक है, जैसे कि वो पाँच सौ रुपये वाली बात थी, मैंने उसको उसको पाँच सौ रुपये तो दे दिए, अगर कल को उसने वापस नहीं दिए तो उसके ऊपर मैं केस थोड़ा ना करने बैठूंगा, तो कोई मेरी सुनवाई भी नहीं करेगा क्योंकि वो एनफोर्सेबल बाय लॉ नहीं है, it's just an normal agreement. But पचास हज़ार वाला केस जो है वो क्या है, एक कॉन्ट्रैक्ट। तो एक क्वेश्चन आया हुआ था, लास्ट टाइम आया हुआ था, उसमें असर्शन रीजन में ये बात की गई थी कि all contracts are agreement but all agreements are not contract. तो ये चीज़ जो है ट्रू है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट बनने के लिए सबसे पहले एग्रीमेंट का होना जरूरी है। That's why all contracts are agreement but all agreements are not contract. Agreement normal agreement हो सकता है, जरूरी नहीं है कि वो कॉन्ट्रैक्ट भी हो। ठीक है, बात क्लियर होगी होगी, होप सो। चलिए चलते हैं अब एसेंशियल्स ऑफ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट। अब एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के लिए कौन कौन से एसेंशियल, एसेंशियल एलिमेंट्स होने चाहिए? तो सबसे पहला है offer and acceptance. Offer acceptance का क्या, मान लो मैंने अपनी कोई प्रॉपर्टी बेचनी थी, मैंने किसी दूसरे पर्सन को कहा क्या तूने मेरी प्रॉपर्टी खरीदनी है सत्तर हज़ार रुपये में या सत्तर लाख रुपये में, मैंने उसको ऑफर दिया। पहली चीज़ तो ऑफर होना चाहिए, दूसरी बार एक्सेप्टेंस। सामने वाले ने कहा ठीक है भाई, अगर तू मेरे को साठ लाख रुपए में दे देगा तो मैं तेरी खरीद लूंगा। सामने वाले ने कहा साठ लाख रुपए में मैं तेरी खरीद लूंगा, मतलब मैंने सत्तर में कहा था, अगले ने बार्गेनिंग करके कहा साठ लाख, सिक्सटी लाख रुपीज़ में मैं तेरी खरीद लूंगा। ठीक है, तो उसने एक्सेप्टेंस भी दे दी, मैंने कह दिया ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ऑफर दिया, उसने एक्सेप्टेंस दिया। तो सबसे पहला एलिमेंट है ऑफर एंड एक्सेप्टेंस होनी चाहिए। दूसरा है intention to create legal relationship. मतलब मैंने पहले ही कहा कि कॉन्ट्रैक्ट के अंदर लीगल रिलेशनशिप का होना जरूरी है, एनफोर्सेबल बाय लॉ होना जरूरी है। उसके बाद कंसिडरेशन, यहाँ पे कंसिडरेशन का होना भी जरूरी है। अगर मैं उसको प्रॉपर्टी दे रहा हूँ तो उसके बदले में वो मेरे को भी अब कुछ ना कुछ देगा। मेनली यहाँ पे कंसिडरेशन कैश ही होती है, वो मुझे कैश पेड करेगा। उसके बाद कैपेसिटी टू कॉन्ट्रैक्ट, पार्टीज के अंदर कैपेसिटी होनी चाहिए। ये नहीं है कि कोई, अ, मेंटली डिसेबल्ड पर्सन या अनसाउंड माइंड पर्सन या कोई माइनर जाके कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, तो कैपेसिटी होनी चाहिए कॉन्ट्रैक्ट करने की। फ्री कॉन्सेंट होनी चाहिए, किसी के प्रेशर में आके हम कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते कि किसी ने मेरे ऊपर दबाव बना रखा है, नहीं तेरे को अपनी प्रॉपर्टी बेचनी है बेचनी है, तो वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं गिना जाएगा, वो वॉइड कर दिया जाएगा उसको। लीगलिटी ऑफ ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट जो है जिस चीज़ के ऊपर मैं कॉन्ट्रैक्ट कर रहा हूँ वो चीज़ लीगल होना चाहिए। अगर मैं प्रॉपर्टी बेच रहा हूँ तो मेरी प्रॉपर्टी लीगल होनी चाहिए, ये नहीं है मैं दो नंबर के अंदर उसको उठा के, मतलब कि दो नंबर के अंदर मैंने उसको कब्जा कर रखा है। Possibility of performance as writing and registration, तो जो कॉन्ट्रैक्ट हम कर रहे हैं उसकी पॉसिबिलिटी होनी चाहिए कि हम उसको परफॉर्म भी कर सके। ओके, इसके बाद बात करते हैं टाइप्स ऑफ ऑफर। अब ऑफर जो है वो कितने तरह के होते हैं? अब ऑफर्स जो है कई तरह के होते हैं। सबसे पहला आता है एक्सप्रेस ऑफर। एक्सप्रेस ऑफर कौन सा होता है? When offer is given to another person either in writing और ओरल, जिसको हम एक्सप्रेस वे में डिसाइड कर रहे हैं, हम लिख कर दे रहे हैं कि मैं तुझको पचास हज़ार रुपये दे रहा हूँ, ठीक है, इस डेट को मैं तेरे से वापस ले लूँगा, तो मैं एक्सप्रेसली एग्रीमेंट कर रहा हूँ, कॉन्ट्रैक्ट कर रहा हूँ। इंप्लाइड ऑफर कौन सा होता है? When offer is given to another person neither in writing nor in oral. जब हम कुछ इस तरह का एक्ट कर देते हैं जिससे हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है, ओके, जिससे उसको लगता है सामने वाले को इसने मेरे को ऑफर करा है, तो वो कहता है इंप्लाइड कॉन्ट्रैक्ट। मतलब यहाँ पे कोई एक्सप्रेसली वे में हम कुछ नहीं कर रहे, लेकिन कुछ कंडीशन इस तरह की हो गई कि जिससे ऑटोमेटिकली ऑफर क्रिएट हो गया और एक्सेप्टेंस भी साथ के साथ मिल गई उसकी।
उसके बाद आता है specific offer. When offer is given to a specific person, जब हम एक स्पेसिफिक पर्सन को कोई ऑफर दे रहे हैं, मैं एक पर्टिकुलर पर्सन को कोई चीज़ सेल कर रहा हूँ, तो this is a specific offer. And general offer कौन सा होता है? जब हम पूरी ही सभी के लिए जो है कोई ऑफर लेके आए हैं। मान लो मैंने अखबार में दे दिया कि मैं एक प्रॉपर्टी बेचने के लिए तैयार हूँ, क्या कोई उसको खरीदना चाहेगा, तो यहाँ सभी के लिए दे रहा हूँ, this is a general offer. उसके बाद होता है cross offer. When both the parties are making identical offers to each other in ignorance of the others offer. मतलब कि दो पार्टीज हैं, एक पार्टी कहती है मैं तेरे को अपनी प्रॉपर्टी दे दूंगी, तू मुझे अपनी विकल्प दे दे, ठीक है। दोनों आपस में कंसिडरेशन कर रही हैं, मतलब कि लेन देन कर रही हैं, ताकि कोई थर्ड पर्सन उनके बीच में ना आए, कि थर्ड पर्सन उनको डील ना करना पड़े, इसको कहते हैं क्रॉस ऑफर। इसके बाद है standing offer, an offer which remains continuously enforceable for a certain period of time. जब जो ऑफर होता है वो कुछ पीरियड ऑफ टाइम के लिए ही एनफोर्सेबल होता है, ठीक है। मान लो मैंने किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करा और वो जो कॉन्ट्रैक्ट है तीन साल के लिए हमने डिसाइड करा कि तीन साल तक के लिए वैलिड रहेगा, तो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए ही अगर कोई ऑफर वैलिड है उसको हम कहते हैं स्टैंडिंग ऑफर। चलिए अब डिस्कस करते हैं क्वासी कॉन्ट्रैक्ट। अब क्वासी कॉन्ट्रैक्ट काफी इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रैक्ट है, थोड़ा ध्यान से समझना इसको। क्वासी कॉन्ट्रैक्ट जो है पसीडो कॉन्ट्रैक्ट है। अब पसीडो कॉन्ट्रैक्ट कौन सा होता है? ये वो कॉन्ट्रैक्ट होता है जो नॉर्मली कॉन्ट्रैक्ट की तरह डील नहीं किया जाता, सारे एलिमेंट्स एक नॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट वाले नहीं होते, इसमें एक या दो एलिमेंट्स मिसिंग होते हैं। अब इसको कौन से सेक्शन के अंदर डिफाइन किया गया? इसको सेक्शन 68 से लेकर 72 वाले सेक्शन के अंदर डिफाइन किया गया। काफी इंपॉर्टेंट है, सेक्शंस जरूर इसके लिख लेना। There are cases when the law implies a promise and imposing obligation of one party when the conferring rights to the other when the basic elements of contracts are not present. देखो क्वासी कॉन्ट्रैक्ट एक इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें नॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट वाले बेसिक एलिमेंट्स नहीं होते। अब बेसिक एलिमेंट्स कौन से होते हैं मैंने आपको पहले बता दिया, जो हमने डिस्कस करे हैं कि ऑफर एक्सेप्टेंस होनी चाहिए, इंटेंशन होनी चाहिए, कंसिडरेशन, कैपेसिटी को कॉन्ट्रैक्ट, ये बेसिक एलिमेंट्स इसमें अवेलेबल नहीं होते, एक या एक से ज़्यादा बेसिक एलिमेंट्स इसमें अवेलेबल नहीं होते। These promise are not legal contract but the court recognize them as relation resembling a contract. देखो जनरली क्या है, ये लीगल कॉन्ट्रैक्ट नहीं होते। हम इसको एक एग्जांपल के तहत समझेंगे, लेकिन अभी आप ये जान लो कि ये जो है जनरली लीगल कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता, लेकिन कोर्ट ने मान रखा है कि अगर सिचुएशंस और कंडीशंस मीटअप हो जाती हैं तो इस कॉन्ट्रैक्ट को लीगल कॉन्ट्रैक्ट मान लिया जाएगा। अब वो सिचुएशंस कौन कौन सी होती हैं उसके बारे में देखते हैं। The right is not available against everyone in the world. हर किसी के अगेंस्ट क्वासी कॉन्ट्रैक्ट का राइट अवेलेबल नहीं है, कुछ सिचुएशंस होती हैं जिसके अकॉर्डिंग ये कॉन्ट्रैक्ट क्रिएट होता है। अब एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। मान लो एक पिज्जा डिलीवर बॉय है, ठीक है, उसने पिज्जा डिलीवर करना था किसी एक पर्टिकुलर सोसाइटी में, राम के घर पिज्जा डिलीवर करना था। अब उसी सोसाइटी में दो राम पर दो राम नाम के पर्सन रहते थे, उसने क्या किया, किसी दूसरे राम के घर डिलीवर कर दिया। अब उसने सोचा कि यार किसी ने मंगवाया होगा, किसी और ने ऑर्डर किया होगा, उसने उस पिज़्ज़ा को कंज्यूम कर लिया, हालांकि उसने वो ऑर्डर करा नहीं था। अब जो राम टू है, जो दूसरा पर्सन है राम, अब क्या होगा, अब वो यहाँ पे उसने पिज़्ज़ा को कंज्यूम कर लिया तो वो लीगली वैलिड हो जाएगा कि उसको उस पिज़्ज़ा का अमाउंट पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह के कॉन्ट्रैक्ट को हम क्या कहते हैं, क्वासी कॉन्ट्रैक्ट। हालांकि उन दोनों के बीच में पिज़्ज़ा जो डिलीवर बॉय है और जो राम है उनके बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ था, या पिज़्ज़ा कंपनी के बीच में और राम के बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ था, बट जैसे कि उसने गलती से पिज़्ज़ा को कंज्यूम कर लिया, अब कॉन्ट्रैक्ट क्रिएट हो चुका है, तो यहाँ पे अब राम जो है लीगल वैलिड होगा, लीगली वैलिड होगा, उसको अमाउंट पेड करना पड़ेगा। अगर वो पेड नहीं करता तो उसके ऊपर केस भी कर सकती है पिज़्ज़ा कंपनी, ठीक है। ओके, होप सो आपको समझ आ गया होगा। चलिए अब डिस्कस करते हैं स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स। अब हमारे चार स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, कौन कौन से होते हैं? Contract of indemnity, contract of guarantee, contract of bailment and contract of pledge. Discuss करते हैं। सबसे पहला आता है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी। अब इंडेमनिटी का मतलब क्या होता है? सिक्योरिटी अगेंस्ट लॉस। मतलब आपको लॉस होगा या हो जा, कल को हो सकता है, उसके अगेंस्ट मैं आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहा हूं, उसको कहते हैं indemnity. In a contract of indemnity one party promise to compensate the other party against the loss suffered by the other. मतलब कि एक पार्टी दूसरी पार्टी को क्या कर रही है, एक आ, कहते हैं ना, एक पार्टी दूसरी पार्टी को क्या कर रही है, कंपेंसेट करेगी अगर उसको लॉस होता है तो, दूसरी पार्टी को अगर लॉस फेस करना पड़ता है तो, इसको कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी। अब इस कॉन्ट्रैक्ट में कितनी पार्टीज होती हैं? दो पार्टीज होती हैं। देखो एक चीज याद रखना, इनकी पार्टीज जितने भी कॉन्ट्रैक्ट हैं इनकी पार्टीज जरूर याद रखना। जनरली लास्ट टाइम क्वेश्चन आया हुआ था कि bailment के कॉन्ट्रैक्ट में कितनी पार्टीज होती हैं, तो इस तरह का क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल सकता है। तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी में दो पार्टीज होती हैं, कौन कौन सी होती हैं? एक होता है इंडेमनीफायर, एक होता है indemnified. The definition of the contract of indemnity as laid down in section 124। तो सेक्शन 124 के अंदर इसकी डेफिनेशन बताई गई है। एक contract by which one party promise to save the other from the loss cause to him by the conduct of the promiser himself और by the conduct of any other person. एक चीज यहाँ पे याद रखना, बाय द प्रोमिसर हिमसेल्फ, या तो प्रोमिसर को खुद के किए हुए काम से लॉस होता है या किसी थर्ड पर्सन के कंडक्ट से कोई लॉस होता है, उस टाइम पे जो है दूसरी पार्टी जिसके थ्रू उसने कॉन्ट्रैक्ट किया था वो उसका लॉस बियर करेगी। इसको कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी। ठीक है, इसके एग्जांपल समझाने की मेरे को लगता नहीं जरूरत होगी। चलिए अब parties under the indemnity contract. अब इंडेमनिटी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर दो पार्टी होती है, एक होती है कौन सी, इंडेमनीफायर, एक होते हैं indemnified. The person who promise to indemnify for a losses is the indemnifier. जो पर्सन प्रॉमिस कर रहा है, ठीक है, जनरली इंडेमनिटी का कॉन्ट्रैक्ट जो होता है इंश्योरेंस कंपनी के साथ ही होता है। हम इंश्योरेंस कंपनी से क्या करते हैं, इंश्योरेंस सर्विस परचेज कर लेते हैं, ठीक है। अगर कल को हमको कोई लॉस होता है तो हम उनसे क्लेम भी ले सकते हैं। तो जो इंश्योरेंस कंपनी है वो कौन है, इंडेमनीफायर है। और जो पर्सन इंश्योरेंस ले रहा है वो कौन है, इंडेमनीफाइड है, जिसको कल को लॉस हो सकता है और वो क्लेम भी ले सकता है, तो वो कौन है, इंडेमनीफाइड है।
अब नेचर ऑफ इंडेमनिटी कॉन्ट्रैक्ट। अब इंडेमनिटी कॉन्ट्रैक्ट का नेचर कैसा है? Indemnity contract may be either express और इंप्लाइड। अब आप कहोगे कि सर इंश्योरेंस कंपनी के केस में तो एक्सप्रेस होता है, बिल्कुल वहां पर तो कंडीशंस होती हैं, बट इंप्लाइड कॉन्ट्रैक्ट कैसे हो सकता है? देखो कई बार क्या होता है, मान लो मेरा एक फ्रेंड है, मेरे फ्रेंड ने कहा कि तू भाई स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर ले बीस हज़ार पे, बस इतना कह दिया कि स्टॉक मार्केट में बीस हज़ार पे इन्वेस्ट कर ले, और मैंने सोचा कि उसने कहा है कि भाई तू फिलहाल बीस हज़ार पे इन्वेस्ट कर दे, कल को मैं तेरे को दे दूंगा। अब दोनों बातों में फर्क है, मैंने अगली वाली बात उसकी सुनी नहीं और मैंने इन्वेस्ट कर दिए और मेरे को सारा लॉस, लॉस हो गया स्टॉक मार्केट के अंदर। अब यहाँ पे जो कॉन्ट्रैक्ट कौन सा होगा, इंडेमनीफाइड का कॉन्ट्रैक्ट होगा। मैं जो है दूसरे पर्सन को कहूंगा कि मेरे को लॉस हुआ है उसका तो अमाउंट मेरे को पे कर, हालांकि उसने मेरे को सजेशन दिया था, बट एक इंप्लाइड कॉन्ट्रैक्ट है, क्योंकि यहाँ पे सर्कमस्टांसेस इस तरह के हो गए कि हमको लगा कि हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट हो गया है, मैंने सोचा उसने कहा और मैंने इन्वेस्ट कर दिया, मैंने सोचा वो बाद में मेरे को पैसे दे देगा। तो this is the indemnified contract जिसमें दूसरी पार्टी उसको क्या कहती है, सेव करती है लॉस से। The nature of circumstances may also to create indemnity obligations immediate impliedly. For example, A does an act at the request of B. A ने कोई एक्ट करा B के रिक्वेस्ट पर. If B suffers some losses, A offers to compensate him, they immediately create an indemnity contract. तो ये भी किस चीज़ का पार्ट है, इंप्लाइड कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट है कि A ने B के कहने पर कुछ काम करा और A को लॉस हो गया तो B उसको कंपेंसेट करेगा। अब right of indemnity, indemnify holder. अब इंडेमनीफाई होल्डर के क्या क्या राइट्स हैं? राइट टू रिकवर डैमेजेस, अगर उसको डैमेजेस होते हैं तो उसको रिकवर कर सकता है। राइट टू रिकवर कॉस्ट, जितनी भी उसको कॉस्ट बेयर करनी पड़ती है उसको रिकवर कर सकता है। Right to sue for specific performance, तो किसी स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के लिए अगर कोई ऐसी होती है तो उसके लिए भी वो क्या कर सकता है, स्यू कर सकता है, केस कर सकता है। अब बात करते हैं कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी। अब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी क्या है? एज पर सेक्शन 126, तो इसको कौन से सेक्शन में डिफाइन किया गया? सेक्शन 126 के अंदर। Contract of guarantee means a contract to perform the promise made or discharge the liabilities of the third person in case of his failure. तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी क्या है? एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जिसके अंदर जो प्रोमिसर है, जिसके अंदर क्या है, contract of guarantee means a contract to perform the promise made और discharge the liabilities of the third person in case of his failure. जिसके अंदर एक थर्ड पर्सन जो है वो प्रॉमिस करता है कि अगर सेकंड पर्सन ने जो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है अगर उसने अमाउंट पेड नहीं किया या कोई डिफॉल्ट किया तो उसके बदले में पैसा जो है वो थर्ड पर्सन जो गारंटी दे रहा है वो पे करेगा। अब एक एग्जांपल से समझते हैं। जनरली बैंक के केस में ही होता है। बैंक में क्या होता है कि जब आप लोन के लिए लेने जाते हो, लोन अप्लाई करने जाते हो, तो बैंक वाले कहते हैं भाई साहब कोई गारंटर है आपके पास? हम कहते हैं कि है भाई गारंटर है, तो हम अपने कोई रिश्तेदार को उठा के ले जाते हैं। मैं कहा भाई मेरा गारंटर बन जा। अगर कल को बैंक का लोन मैं नहीं चुका पाया या जो पर्सन लोन ले रहा है वो नहीं चुका पाया, तो उसके बीच में अब गारंटर को आना पड़ेगा। गारंटर ने गारंटी ले रखी है तो वो ही लोन चुकाएगा, ठीक है। बाद में जो है वो सेटलमेंट कर सकते हैं आपस में, जिस पर्सन ने लोन लिया और जो गारंटर है वो बाद में आपस में सेटलमेंट कर सकते हैं, लेकिन इमीडिएटली पेमेंट जो है वो गारंटर को करनी पड़ेगी बैंक को, अगर इन केस वो डिफॉल्ट हो जाता है जिसने लोन लिया था।
अब इसमें क्या है, mister Y is a principal debtor, जिसने लोन लिया है वो कौन है, डेटर है, and Z is a surety, जो उसका साइड में पर्सन जो गारंटी दे रहा है वो कौन होगा, श्योरिटी होगा। और जिसने लोन दिया है मेनली बैंक, बैंक यहाँ पे क्रेडिटर होगा, ठीक है। जो लोन दे रहा है वो क्रेडिटर, जो लोन ले रहा है वो डेटर, और जो गारंटी प्रोवाइड कर रहा है वो श्योरिटी। तो तीन पार्टीज हैं, एक श्योरिटी होती है, एक डेटर होता है और एक क्रेडिटर होता है। अब पार्टीज मैंने आपको पहले ही कहा है कि पार्टीज याद रखना कितनी होती हैं, इंपॉर्टेंट है। अब काइंड्स ऑफ गारंटी, कितने तरह की गारंटी होती है। एक होता है स्पेसिफिक गारंटी। स्पेसिफिक गारंटी क्या है, जो एक सिंगल ट्रांजैक्शन के लिए दी जाती है, ठीक है। सिंगल ट्रांजैक्शन के लिए मतलब कि मैंने किसी से प्रॉपर्टी खरीदी और उसको मैंने एक छः लाख रुपए की पेमेंट करनी थी, वो कहता है कल को तू ना दी तो तूने पेमेंट, तो मैंने कहा कि ये गारंटर है, अगर मैंने छः लाख रुपए तेरे को नहीं दिए तो तू इससे ले लियो, ठीक है। तो एक पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन की गारंटी दी गई है, that is a specific guarantee. लेकिन कंटिन्यू गारंटी क्या है, मैंने कोई चीज़ इंस्टॉलमेंट में ली है और मेरे को हर महीने पेमेंट करनी है, हर महीने पेमेंट करनी है, तो हर महीने की गारंटी जो है मैं गारंटर लेगा। अगर किसी महीने पेमेंट नहीं दे पाया तो गारंटर को बुलाया जाएगा भाई और पूछा जाएगा क्यों नहीं पेमेंट आ रही पीछे से, तो एक कंटिन्यू गारंटी है। अब डिस्चार्ज ऑफ श्योरिटी, अब श्योरिटी को डिस्चार्ज भी तो करना होगा। अब मान लो मेरा कॉन्ट्रैक्ट है पंद्रह सालों तक का, पंद्रह साल का लोन लिया, पंद्रह साल मैं श्योरिटी को अपने साथ बिठा के चलूंगा, भाई तू बैठा रहा जब तक मेरा लोन कंप्लीट नहीं होता तू गारंटी लेता रहे मेरी, तो इसको भी डिस्चार्ज करना पड़ेगा। लेकिन कौन सी कंडीशन के अंदर वो देखते हैं। By giving notice of revocation, अगर श्योरिटी नोटिस दे देता है, मान लो बैंक से लोन ले रखा है, बैंक को नोटिस दे देता है कि भाई आगे मैं इसकी कोई जिम्मेवारी नहीं लेता, तो यहाँ पे जो है उसकी डिस्चार्ज कर दिया जाएगा, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ से हट जाएगी। इन केस ऑफ डेथ, अगर श्योरिटी की ही डेथ हो जाती है तो जब गारंटर ही नहीं बचा तो कौन उसकी गारंटी लेगा, घर वाले थोड़ा ना लेंगे। उसके बाद बात करते हैं in case the creditor release the debtor और make any omission due to which result in the discharge of principal debtor's liability. अगर क्रेडिटर ही डिस्चार्ज कर दे, रिलीज द डेटर, अगर क्रेडिटर ने ही डेटर को रिलीज कर दिया कि भाई अब आगे से तेरे को पेमेंट करने की कोई जरूरत नहीं है, तो अब गारंटी गारंटर का भी क्या काम, जब डेटर को रिलीज कर दिया तो गारंटर का तो यहाँ पे कोई काम ही नहीं है, तो वो डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। When the principal debtor making payment, अब प्रिंसिपल डेटर ने एक लाख रुपए ले रखे थे, वो पेमेंट कर ही दी, तो फिर गारंटी किस चीज़ की, श्योरिटी को डिस्चार्ज कर दिया। For not to sue him और to provide extra time for payment, जब क्रेडिटर्स एग्रीमेंट में आ जाता है प्रिंसिपल डेटर के साथ कि भाई मेरे को थोड़ा सा टाइम और दे दे, उसके ऊपर स्यू ना करियो, इस केस में भी क्या कर दिया जाएगा, श्योरिटी को डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। और the surety will be discharge when the creditor does an act which is inconsistent with the right of surety, क्योंकि जब आपका एग्रीमेंट होता है तो आपकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होती है, अगर क्रेडिटर्स उन टर्म्स एंड कंडीशन को नहीं मान के उनसे अलग हटकर कोई काम करता है तो उस केस में भी क्या है, श्योरिटी की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो क्या हो जाएगी, डिस्चार्ज हो जाएगी। चलिए अब difference between contract of indemnity and contract of guarantee. अब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी और गारंटी के केस में क्या डिफरेंस है। In a contract of guarantee there are three parties, हमने पढ़ा है अभी अभी तीन पार्टीज होती है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में, लेकिन जो इंडेमनिटी के कॉन्ट्रैक्ट है उसमें दो ही पार्टीज होती हैं, एक इंडेमनिफायर और एक indemnified. In case of the contract of guarantee the liability of the surety is secondary. जो श्योरिटी है उसकी जो लाइबिलिटी है वो सेकेंडरी है।
Whereas in case of indemnity the liability of the promiser is primary. बिल्कुल, क्योंकि श्योरिटी को तो पेमेंट तब करनी है ना, इन केस अगर डेटर जो है पेमेंट नहीं कर पाया तभी तो श्योरिटी पेमेंट करेगा, दैट्स वाई उसकी जो लाइबिलिटी है वो सेकेंडरी है। लेकिन यहाँ पे तो पेमेंट किसको करनी है, प्रोमिसर को भी पेमेंट करनी है, ठीक है, जैसे प्रॉमिस कर रखा है या पेमेंट कह रहा हूँ, या क्लेम कौन देगा, प्रोमिसर ही देगा, तो यहाँ पे उसकी जो है प्राइमरी लाइबिलिटी है। Surety provides guarantee on, guarantee only when requested by the principal debtor. Surety guarantee तभी देगा जब प्रिंसिपल डेटर रिक्वेस्ट करेगा या उसका कोई रिलेटिव होगा तभी तो गारंटी देगा। Surety is eligible to proceed against the principal debtor on the payment of debt. In case principal debtor fails to pay the debt, indemnifier cannot sue third parties in his own name. देखो श्योरिटी के केस में क्या होता है, मान लो एक पर्सन ने लोन ले रखा था बैंक से और वो लोन नहीं चुका पाया, इस केस में गारंटर जो था उसने लोन तो चुका दिया बैंक को, लेकिन बाद में ना उसने क्या करा, प्रिंसिपल डेटर के ऊपर केस कर दिया जिसकी उसने गारंटी ली थी, और उसको कहा कि अब तू मेरे पैसे सारे के सारे वापस कर। तो यहाँ पे मैं स्यू कर सकता हूँ प्रिंसिपल डेटर के ऊपर, but in case of indemnifier, indemnified indemnity contract वहाँ पे ऐसा नहीं पॉसिबल है, थर्ड पार्टी, थर्ड पार्टी के ऊपर हम केस नहीं कर सकते। अब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ bailment, अब bailment का कॉन्ट्रैक्ट हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले कौन से सेक्शन के अंदर डिफाइन किया गया है, सेक्शन 148 के अंदर इसको डिफाइन किया गया है। Bailment means delivery of goods from one person to another person for some purpose. हम किसी एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए गुड्स को ट्रांसफर कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक दोस्त था, उसके घर परिवार में शादी थी, उसने कहा भाई अपनी कार दे दे मेरे को एक दो दिन के लिए, मैंने दे दी। तो एक पर्टिकुलर पर्पस था ना कि उसको अर्जेंट रिक्वायरमेंट थी, घर में शादी थी, तो उसने मेरी कार ले ली, तो हम कहेंगे ये कॉन्ट्रैक्ट ऑफ bailment है। हालांकि यहाँ पे कोई कंसिडरेशन नहीं मिल रही मेरे को, बट फिर भी मैंने अपना गुड्स तो ट्रांसफर किया। On the accomplishment of such purpose, the person receiving the goods returns or otherwise dispose of them as per the instruction. जो पर्पस कंप्लीट हो जाएगा तो वो गुड्स को क्या कर देगा, रिटर्न कर देगा। In case of contract of bailment there is only the change of possession not the ownership. सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे यही आता है कि bailment के कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है, सिर्फ यहाँ पे पोजेशन चेंज हो रहा है लेकिन ओनरशिप चेंज नहीं हो रही। मैं कुछ दिनों के लिए दे रहा हूँ, मैं रखने के लिए नहीं दे रहा, उसको ओनरशिप को ट्रांसफर नहीं कर रहा। तो this is the contract of bailment. अब bailment कितने तरह का होता है? bailment जो है तीन तरह का होता है। एक होता है सर्विस एग्रीमेंट bailment, जिसके अंदर हम एक सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं किसी दूसरे पर्सन को। एक होता है कंस्ट्रक्टिव bailment. कंस्ट्रक्टिव bailment कौन, कौन सा होता है? Where the bailee agrees to protect the bailor's right. देखो इसके अंदर दो पार्टी होता है, एक बेलर बेली होता है, एक बेलर होता है। बेलर कौन होता है? वो जो ओनर है, गुड्स का ओनर, हम उसको क्या कहेंगे, जो गुड्स को ट्रांसफर कर रहा है वो होता है बेलर। और बेली कौन है? जिसको गुड्स ट्रांसफर किए जा रहे हैं वो होता है बेली। तो कंस्ट्रक्टिव bailment कौन सा होता है? Where the bailee agrees to protect the bailor's asset, जहां के अं-, जिसके अंदर जो है हम असेट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए बेलर की एसेट्स को रखते हैं। ओके, इसको हम कहते हैं कंस्ट्रक्टिव bailment. जैसे कि ये बैंक की लोकल फैसिलिटी होगी, this is the constructive bailment. इसके बाद हम बात करते हैं gratuitous bailment, where the bailor doesn't receive payment from the bailee for the bailment. जहां पे जो बेलर है उसको किसी तरह की कोई पेमेंट रिसीव नहीं होती from the bailee for the bailment. ठीक है, ग्रेट्यूशियस होता है वॉलेंट्री पर्पस के लिए। मैंने अपनी कार्ड दी तो मैंने कोई पेमेंट थोड़ा ना लिया उससे।
Parties involve under the contract. अब इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कितनी पार्टीज इन्वॉल्व होती हैं? सबसे पहला आता है बेलर, ओके, उसके बाद आता है बेली। बेलर कौन होता है? ओनर होता है गुड्स का, उसको हम कहते हैं बेलर। बेली कौन होता है? जिसको गुड्स दिए जा रहे हैं वो बेली होते हैं। अब duties and liabilities of bailor. अब बेलर की ड्यूटीज और लाइबिलिटीज कौन कौन सी होती हैं? The bailor is bound to disclose the bailee the fault in the goods bailed. अगर मैं किसी को गुड्स दे रहा हूँ तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि मैं उसको बताऊँ कि इस गुड्स में क्या क्या डिफेक्ट है। मान लो उसी पर्सन को जिसने मेरे से कार मांगी, मैंने उसको कार तो दे दी, लेकिन मैंने उसको ये नहीं बताया कि गुड्स के अंदर फॉल्ट भी है कुछ। कल को वो कार मेरे को रिटर्न करना है और मैं उसको बाद में कहूँ कि यार इसमें तो तूने ये कराया है, ये कराया, वो ठोका है, यहाँ ठोका है। अरे जब मेरे पहले से ही उसमें दिक्कत थी तो मैं आपको बताना चाहिए था ना। तो इसके अंदर पहले से रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है हमारी कि उसके अंदर जितना भी डिफेक्ट है उसको डिस्क्लोज कर दें। Duty to indemnify the bailee. The bailee is duty to make the goods uh, the loss suffered by the bailee when he was compelled to return the good before the expiry of the period of the bailment. ठीक है, अगर bailment के पीरियड से पहले अगर वो गुड्स को रिटर्न कर देता है और उसके बाद वो गुड्स डिफेक्ट हो जाता है तो इस केस में भी ड्यूटी किसकी बनती है? बेलर की ही बनती है उस चीज़ को इंडेमनीफाई करने की। Okay, Duty to claim back the goods. The bailor is bound to accept the goods being upon return by the bailee in accordance with the terms of the agreement. देखो हमारा एग्रीमेंट जिस हिसाब से बना, अगर मैंने कहा कि तीन दिन में गुड्स वापस दे दिए और वो तीन दिन में देने भी आया लेकिन मैं घर पे नहीं पाया और वो अगले दिन देने आया और उसमें कोई डिफेक्ट आ गया, तो यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी सीधा सीधा बेलर की बनती है, क्योंकि हमारे टर्म्स में ये लिखा हुआ था कि हम तीन दिन के अंदर गुड्स मैं तेरे को दे दूंगा, लेकिन गलती तेरी थी कि तू घर पे नहीं पाया या तू कहीं बाहर था या तू कहीं बिजी था या तू खुद से ही उसने एक्सेप्ट नहीं किया, तो उसकी ड्यूटी बनती है कि गुड्स को टाइम पर ही लेना या कोई टर्म्स एंड कंडीशन और कोई डिसाइड कर रखी है तो उसको फुलफिल करना। अब contract of pledge, last contract है, that is contract of pledge. A bailment or delivery of personal property to a creditor as security for a debt or the for the performance of an act. अब जो है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ pledge में क्या होता है, हम गुड्स को ट्रांसफर कर रहे हैं, सेम bailment का टाइप है, हम गुड्स को यहाँ पे भी ट्रांसफर कर रहे हैं, लेकिन एज ए सिक्योरिटी, हम सिर्फ एक सिक्योरिटी तौर पर ट्रांसफर कर रहे हैं। मान लो मुझको क्या था, किसी से कुछ पैसे उधार लेने थे, उसने कहा कि यार ऐसे नहीं दे सकता मैं, तेरे को ऊपर ट्रस्ट नहीं है मुझे, तू एक काम कर अपना गोल्ड जो है घर का वो मेरे पास रख दे, तो मैं गोल्ड को ट्रांसफर कर रहा हूँ as a security. This is the contract of pledge, sometimes called bailment. तो pledge को हम कई बार bailment भी कह देते हैं। In a pledge one person temporarily give possession, तो यहाँ पे टेम्परेरी पोजेशन हो रहा है, कोई परमानेंट पोजेशन नहीं हो रहा। अब pledge are different from sales. अब pledge और सेल्स में तो बहुत डिफरेंस है, ये तो हमें पता ही है, क्योंकि यहाँ पे परमानेंट तो हम ट्रांसफर नहीं कर रहे गुड्स को, एक टेम्परेरी पीरियड के लिए ट्रांसफर कर रहे हैं। अब types of property possession in pledge contract. अब इसमें भी दो तरह की पोजेशन होती हैं, एक होता है actual possession, total physical possession, जिसको आप पूरा का टोटल के टोटल गुड्स जो है अपने ऐसे कैसे उसके पास प्रोवाइड कर दिए। जैसे गोल्ड था, ऐसे के एज इट इज आपने उसको प्रोवाइड कर दिया, उसके बदले में आपने पैसे ले लिए, this is the actual possession. एक होता है कंस्ट्रक्टिव पोजेशन। इसमें क्या है कि आप एक्चुअल फिजिकल गुड्स नहीं लेके जा रहे, लेकिन प्रॉपर्टी का कुछ पार्ट जो है, जैसे कि आपने घर के कागजात हैं वो प्रोवाइड कर दिए और उसके ऊपर आपने लोन ले लिया, this is the constructive possession. आपने गुड्स तो नहीं ट्रांसफर किया, आपने ये तो नहीं है कि घर उठा के ले गए हो बैंक में और उनको घर प्रोवाइड कर दिया, लो आप मेरा घर रख लो, आप मुझको थोड़े से पैसे दे दो, नहीं, आपने उसको रजिस्ट्री किया, आपने कागजात तो दिए होंगे। A pledge of personal property is called pawn. अगर एक पर्सनल प्रॉपर्टी के pledge को हम क्या कहते हैं, pawn, and that of real property is called anthresis. और रियल प्रॉपर्टी के को अगर आप करोगे तो उसको क्या कहेंगे, एंथ्रेसिस। रियल प्रॉपर्टी कौन सी होती है? रियल प्रॉपर्टी वो होती है जिसके अंदर हम प्रॉपर्टी को लैंड से अलग नहीं कर सकते। जैसे लैंड एक फिक्स्ड है और लैंड के ऊपर कुछ भी बना हुआ है उसको हम कहेंगे रियल प्रॉपर्टी। इमूवेबल जिसको हम प्रॉपर्टी कहते हैं वो होती है रियल प्रॉपर्टी हमारी, ठीक है। तो इसका भी आपको पता होना चाहिए, इसको हम कहते हैं anthresis. Parties involve under the contract. अब इस कॉन्ट्रैक्ट में कितनी पार्टीज होती हैं? इसमें दो पार्टीज होती हैं, एक होता है पावनर, पावनर, एक होता है पावनी। The person who deliver the good, जो गुड्स को डिलीवर कर रहा है वो पावनर होता है। जनरली देखो बेलर हो गया, पावनर हो गया, सब ओनर्स होते हैं, ठीक है, यहाँ से याद रख लेना। पावनी कौन है? To whom the goods is deliver, जिसको गुड्स डिलीवर किए जा रहे हैं। अब राइट्स क्या है पावनी के, जिसको गुड्स डिलीवर किए जा रहे हैं उसके क्या राइट्स हैं? राइट टू रिटेन। अगर मान लो मैंने किसी से लोन लिया था, ठीक है, और मैंने उसको गुड्स दिए थे, अगर म-, अ, मैंने कोई भी गोल्ड रखा था उसके पास, अगर मैंने उसको लोन नहीं दिया, मतलब कि पैसे वापस नहीं दिए, तो उसने क्या है, उसके पास राइट है कि वो मेरे गुड्स को रिटेन करके रख सकता है। राइट्स टू एक्स्ट्राऑर्डिनरी एक्सपेंसेस, अगर गुड्स को रखने में उसको कोई एक्सपेंसेस बियर करने पड़ गए तो वो एक्सपेंसेस भी उसको लेने का मेरे से अधिकार है। Pledge rights in case of default, और अगर डिफॉल्ट हो जाता है, मान लो मैं पैसे दे ही नहीं पाता, मैंने लोन ले रखा है, मैं पैसे ही नहीं दे पाता किसी भी वजह से, तो इस केस में क्या है, the pawnee is entitled to the exercise of this right when there is a default from the side of pawnor. तो उसके पास अपने राइट्स को एक्सरसाइज करने का अधिकार है, अगर वो चाहे तो उनको बेच भी सकता है, अगर हमारी कोई टर्म्स एंड कंडीशन ऐसे पहले डिसाइड हुई है तो। राइट ऑफ पावनर, अब ओनर के भी कुछ राइट हैं जो गुड्स दे रहा है। Right to file suit for redemption of good by making payment of debt. अगर मान लो मैंने 50 लाख का लोन लिया था और मैंने पे कर दिया लोन, तो अब मेरे पास राइट है कि मैं उसके गुड्स ले सकता हूँ, अगर वो मेरे को नहीं दे रहा तो मैं उसके ऊपर केस भी कर सकता हूँ। Right to claim for damages, अगर मान लो उसको गुड्स दिए और वो भाई लग गया उसके साथ अपना यूज़ करने उसको, और उसको डैमेज भी कर दिया, तो इस केस में भी मेरे पास राइट है कि उसके डैमेजेस के ले सकता हूँ मैं, जितने उसके चार्जेस लगे हैं वो वापस ले सकता हूँ। अब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी, एक कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, contract of agency. Agency can be defined as the relationship between two persons wherein a person has the authority to act on behalf of another, bind him into a legal relationship within the third party. अब एजेंसी में क्या है, अगेन दो पर्सन्स के बीच में कॉन्ट्रैक्ट है, यहाँ पे एक प्रिंसिपल होता है, एक एजेंट होता है।
Contract of agency is based on the fact that one person can not perform all the transaction, so he can appoint another person. अब ये किस चीज़ के ऊपर बेस्ड होता है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी, कि एक पर्टिकुलर पर्सन जो है वो सारा काम नहीं कर सकता, इस करके वो अपने अंडर एक एजेंट को रख लेता है। तो कुछ काम उसका एजेंट जो है उसके बिहाफ पे करता है। याद रखना, एजेंट जो है प्रिंसिपल के बिहाफ पे कुछ काम करता है। तो मतलब अगर वो कुछ भी काम करेगा प्रिंसिपल के बिहाफ पे तो उसके लिए लाइबल कौन होगा? प्रिंसिपल ही होगा। पार्टीज इन्वॉल्व अंडर कॉन्ट्रैक्ट, एक प्रिंसिपल होता है, एक एजेंट होता है। जो पर्सन दूसरे पर्सन को एम्प्लॉय कर रहा है वो होता है प्रिंसिपल, और जिसको एम्प्लॉय किया जा रहा है वो होता है एजेंट। अब कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है एजेंसी की? सबसे पहले लीगल बाइंडिंग। यहाँ पे लीगल बाइंडिंग है, कोई भी वर्क जो है एजेंट जो है वो प्रिंसिपल के बिहाफ पे कर रहा है, तो यहाँ पे प्रिंसिपल ही बाइंड होगा उस काम के लिए। कंसिडरेशन इज नॉट मैंडेटरी, जरूरी नहीं है कि यहाँ पे कंसिडरेशन होगी ही होगी, हो सकती है लेकिन जरूरी नहीं है। Capacity of principal, one who is legally competent to contract is eligible to employ an agent. भाई जो प्रिंसिपल है वो कैपेसिटी होनी चाहिए उसके पास, मतलब कि वो मेजर होना चाहिए और अनसाउंड माइंड नहीं होना चाहिए। अथॉरिटी टू कॉन्ट्रैक्ट, उसके पास अथॉरिटी होनी चाहिए कॉन्ट्रैक्ट करने की। अब क्रिएशन ऑफ एजेंसी, एजेंसी दो तरह की होती है, एक होती है एक्सप्रेस एजेंसी। एक्सप्रेस क्या होता है? जब हम रिटर्न एग्रीमेंट करके कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी क्रिएट कर रहे हैं उसको कहते हैं express agency. Agency by estoppel, इसमें क्या है, हम कुछ इस तरह का एक्ट कर रहे हैं जिससे हमने एक्सप्रेस नहीं किया था, लेकिन हमने कुछ इस तरह का एक्ट किया है जिससे कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी क्रिएट हो गया। Suppose a person by his conduct informs another person that his particular person in his agent, the person who is significant as an agent is present and hearing at the time when it is intimated. Now if the third person enters into a contract with that person thinking that he is the agent, this is the case of agency by estoppel. मतलब क्या है कि अगर एक पर्सन ने, कोई एक पर्सन है, उसने इस तरह का एक्ट करा कि वो किसी दूसरे पर्सन का एजेंट है और उसने थर्ड पार्टी के साथ क्या कर ली, डीलिंग कर ली, लेकिन बाद में थर्ड पार्टी को पता लगता है कि उसने वो एक्चुअली में एजेंट नहीं है, तो यहाँ पे जो है हम मान के चलेंगे कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी क्रिएट हो चुका है, क्योंकि उसने अपने एक्ट से इस तरह शो कर दिया कि वो एजेंट है, क्योंकि सामने वाली थर्ड पार्टी को तो कोई यकीन नहीं था, उसने तो मान लिया क्योंकि उसने इस तरह का शो करा। तो अब हम मान के चलेंगे कि यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी जो है क्रिएट हो चुका है। This is the case of agency by estoppel. Agency of necessity क्या होता है, कई बार नेसेसिटी के केस में जब हम एक्सप्रेसली वे में एग्रीमेंट नहीं करते लेकिन जरूरत पड़ जाती है, उसको भी हम क्या कहते हैं, एजेंसी ऑफ नेसेसिटी, उसको कहते हैं agency of necessity. Suppose a person entrusted with the property of goods और अनदर पर्सन, कि एक पर्सन ने कहा, वो बाहर जा रहा था, उसने कहा कि यार तुम मेरा गुड्स जो है ना संभाल के रखियो, ठीक है, कुछ दिनों के लिए। अब यहाँ पे कहीं ना कहीं जो है नेसेसिटी थी, अर्जेंटली उसको जाना पड़ा और वो गुड्स किसी दूसरे पर्सन को देके चला गया, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं दूसरा पर्सन जो है उसका कहीं ना कहीं एजेंट कहलाएगा, वो उसके गुड्स की रखवाली कर रहा है, तो यहाँ पे एजेंस कौन सा एजेंसी ऑफ नेसेसिटी क्रिएट हो जाएगा।
Agency by ratification, when a person does not have any authority to claims to an act as an agent or legally employed agent performs an act. मतलब क्या है कि यहाँ पे अगर मान लो एक पर्सन है, उसको हमने एजेंट रखा नहीं था, लेकिन उसने कुछ इस तरह का एक्ट कर दिया जिससे वो बाइंड तो नहीं था करने के लिए, लेकिन उसने इस तरह का कर दिया जिससे प्रिंसिपल के बिहाफ पे कोई ऐसा एक्ट कर दिया। हालांकि हमने उसको बाद में क्या करा, हमने उसको एक्सेप्ट कर लिया कि चलो कोई बात नहीं, अब तूने कर दिया तो कर दिया। This is the agency by ratification. मतलब उसने गलत काम तो किया है, मतलब उसने उसके बिहाफ पे कोई एक्ट कर दिया, हालांकि उसको अथॉरिटी नहीं थी ऐसा करने के लिए, लेकिन बाद में कुछ दया दृष्टि दिखा के उसने कहा कि चलो कोई बात नहीं, अब कर दिया तो कर दिया, लेकिन अगली बार ऐसा नहीं होना चाहिए। This is the agency by ratification. हमने उसको एजेंट बना लिया अपना। सो फ्रेंड्स, चलिए डिस्कस करते हैं अगेन एक important concept, that is sales of goods act 1930। Okay, सबसे पहले हम इसका बेसिक इंट्रोडक्शन जान लेते हैं कि इसको कब इनेक्ट किया गया था और कब ये फोर्स में आया था। तो this act may be called sales of goods act 1930। तो सेल्स ऑफ गुड एक्ट को सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट 1930 ही कह के बुलाते हैं हम। Okay, it extend to the whole of India. अब तो आपको पता है कि जितने भी एक्ट्स हैं वो सारे फुल इंडिया पे ही एप्लीकेबल हैं। It shall came into force on first day of July 1930। तो फर्स्ट जुलाई 1930 को ये फोर्स में आया था। Okay, a contract of sale is a contract whereby the seller transfer or agrees to transfer the property in goods to the buyer. अब देखो, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल क्या होता है, जिसके अंदर जो सेलर है वो या तो गुड्स को ट्रांसफर कर दिया, साथ के साथ जब ट्रांजैक्शन हुई साथ के साथ गुड्स को ट्रांसफर कर दिया, या उनने कोई फ्यूचर डेट को स्पेसिफाई किया जिस दिन पे गुड्स वो ट्रांसफर कर देगा। मतलब कि या तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल या एग्रीमेंट टू सेल, ठीक है। अगर ये ट्रांजैक्शंस होती हैं उसको हम कहेंगे contract of sale. There may be a contract of sale between one part owner and another, where under a contract of sale the property in the goods is transferred from the seller to the buyer, the contract is called sale. जहां पे साथ के साथ हैंड टू हैंड प्रॉपर्टी को ट्रांसफर किया जा रहा है उसको हम कहेंगे contract of sale. And where the transfer of property in the goods is to take place at a future of time period time. Okay, अगर एट ए फ्यूचर डेट उसने दे रखी है तो उसको हम कहेंगे एग्रीमेंट टू सेल। दोनों में डिफरेंस होता है, इसको नोट डाउन कर लेना। And agreement to sell become a sale. Agreement of sale कब सेल होएगा, जिस दिन पे हमने डेट स्पेसिफाई कर रखी थी, मैंने कहा था कि उसको एक महीने बाद मैं तेरे को गुड्स को ट्रांसफर कर दूंगा, तो एक महीने बाद जो है वो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल बन जाएगा, एग्रीमेंट टू सेल जो है। चलिए अब गुड्स अंडर द कॉन्ट्रैक्ट काफी इंपॉर्टेंट है कि जो under the sale of goods act है उसमें कौन कौन से गुड्स के अंदर डीलिंग की जाती है। सबसे पहला है stocks and shares, stocks and shares, दूसरा है ग्रोइंग क्रॉप्स एंड थर्ड है ग्रास। तो ये जो गुड्स है ये कंसीडर किए जाते हैं under the sale of goods act. The goods which form the subject of a contract of sale may be either existing goods जो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहे हैं, ओन्ड और पोसेस्ड बाय द सेलर या जो पोसेस्ड किए जाएंगे सेलर के थ्रू, और फ्यूचर गुड्स। फ्यूचर गुड्स कौन से जो एट प्रेजेंट अभी अवेलेबल नहीं है बट फ्यूचर डेट पे वो आपको अवेलेबल करा दिए जाएंगे। अगर हम फ्यूचर गुड्स का एग्जांपल लेके चले, जैसे कि आपको अगर बुलेट बाइक खरीदनी है रॉयल एनफील्ड की, तो आप शोरूम में जाके पहले आप उनके साथ क्या करते हैं, एग्रीमेंट टू सेल करते हैं, ठीक है। वो तीन महीने की डेट देते हैं, तीन महीने बाद आप आके बाइक ले जाना, ठीक है। तो this is the agreement to sell.
और ये फ्यूचर गुड्स भी हम इसको कह सकते हैं क्योंकि ये फ्यूचर डेट पे आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। अब एसेंशियल्स ऑफ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, अब sales of good act के कौन कौन से एसेंशियल एलिमेंट्स हैं इसको जान लेते हैं। सबसे पहले इसके अंदर टू पार्टीज होनी चाहिए, दो पार्टीज होनी चाहिए, एक सेलर और एक बायर। दूसरा है गुड्स। गुड्स क्या होना चाहिए, जो भी हमने बात करी, जो भी हमने इसमें बात करी है, ग्रास हो सकती है, ठीक है, और कौन कौन से हैं, स्टॉक्स एंड शेयर्स हो सकते हैं, ग्रोइंग क्रॉप्स हो सकते हैं, ये गुड्स इसके अंदर डीलिंग की जा सकती है। प्राइस, इसमें एक प्रॉपर प्राइस होता है। sales of good act के अंदर हर एक चीज़ का आपको पता है कि एक प्रॉपर क्या हो सकता है, प्राइस होता है। ट्रांसफर ऑफ जनरल प्रॉपर्टी, और प्रॉपर्टी का ट्रांसफर होना भी जरूरी है in terms of consideration. Consideration यहाँ पे क्या है, प्राइस है। अब अनपेड सेलर, अब एक बार बताओ, सेलर ने गुड्स तो ट्रांसफर कर दिए, अगर मान लो वो एग्रीमेंट टू सेल है और उसको अगर अभी अमाउंट नहीं रिसीव हुई है तो हम वो क्या कहेंगे, उसको अनपेड सेलर कहेंगे। अब अनपेड सेलर कौन होता है, the seller of the good is deemed to be unpaid seller within the meaning of the act when the whole of the price has not been paid और टेंडर्ड। मतलब कि क्या है कि गुड्स तो उसने ट्रांसफर कर दिए लेकिन उसको उसका प्राइस नहीं मिला, एक रुपया भी उसको अभी तक नहीं मिला, उसको हम कहेंगे अनपेड सेलर। और दूसरा है when a bill of exchange और other negotiable instrument on which it was received has been fulfilled by reason और डिसऑनर। मान लो किसी ने उसको चेक दिया, मैंने किसी से गुड्स खरीदे, मैंने गुड्स तो ले लिए और मैंने उसको चेक दिया और चेक जो हो गया वो डिसऑनर हो गया, तो जब चेक डिसऑनर होता है उस केस में भी वो क्या कहलाएगा, अनपेड सेलर कहलाएगा, क्योंकि उसको अभी तक एक अमाउंट, एक भी अमाउंट रिसीव नहीं हुई है, that's why he is called unpaid seller. अब अनपेड सेलर्स के कुछ राइट होते हैं। अब वो राइट क्या होते हैं, a lien on the goods for the period when he is in possession of them. अगर मान लो अभी गुड्स उसके पोजेशन में ही है और उसको पेमेंट रिसीव नहीं हुई तो उसको अपने पास स्टोर करके रख सकता है। In case of the insolvency of the buyer a right of stopping the goods in transit. अगर मान लो गुड्स उसने भेज दिए हैं, रास्ते में ही है, काफ़ी लॉन्ग रूट है, तो वो क्या कर सकता है, उसको रास्ते के अंदर ही स्टॉप करवा सकता है जब तक उसको पूरी पेमेंट नहीं मिलेगी। ए राइट ऑफ रीसेल, अगर एक्ट के अंदर उनकी पहले से टर्म्स एंड कंडीशन है तो वो उन गुड्स को रीसेल भी कर सकता है अगर जो बायर है वो इंसॉल्वेंट हो जाता है तो। चलिए अब हम बात करते हैं doctrine of caveat emptor versus doctrine of caveat venditor, काफी इंपॉर्टेंट है। अब कैविएट एम्प्टर का मतलब क्या है, कैविएट एम्प्टर का मतलब होता है let the buyer be aware, मतलब कि जब बायर कुछ सामान खरीदने जाता है तो उसको अवेयर रहना चाहिए, ठीक है, उसकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद से बनती है। वो क्या होती है, this doctrine completely focus on the responsibility of the buyer before purchasing of goods, कि आप जब गुड्स खरीदने जा रहे हो तो आपको खुद से थोड़ा सतर्क रहना चाहिए कि आपको ये देखना चाहिए कि गुड्स जो आप ले रहे हो वो पर्टिकुलर ब्रांड नेम के अंदर है या नहीं है, और पर्टिकुलर सही गुड्स आपको मिल रहा है, अवेलेबल हो रहा है, खुद से मतलब थोड़ी सी अपने एफर्ट्स करने चाहिए। लेकिन इसकी कुछ एग्जाम्पशंस भी हैं, वो क्या क्या हैं। सबसे पहले fitness of the product product according to the buyer purpose. मान लो मैं शॉप पे गया, मैंने कहा कि मुझे एक पर्टिकुलर गुड्स दे दो, मतलब मैंने अपना पर्पस बता दिया कि मुझे गुड्स चाहिए इस पर्पस के लिए, और जब मैं गुड्स को लेके आया और उससे वो पर्पस ही फुलफिल नहीं हो रहा, तो फिर मैं क्या है, यहाँ पे मेरे किसी भी तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती। मतलब मैंने दुकानदार के पास गया, मैंने कहा कि मेरे को इस पर्पस के लिए ये गुड्स दे दो, ठीक है, साफ साफ मैंने उसको बता दिया कि मेरे को ये करना है, इस पर्पज़ के लिए गुड्स दे दो, दुकानदार ने दे दिया, लेकिन उससे मेरा पर्पज़ फुलफिल ही नहीं हो रहा, तो यहाँ पे मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती, ये इसकी एग्जाम्पशन है। Sales of good under the brand name, मैंने अपने कोई ब्रांड नेम के अंदर मैंने कहा कि एडिडास के शूज़ दे दो, मैंने उसको सीधा कहा एडिडास के शूज़ दे दो, अगले ने एबीबास के दे दिए, मतलब कि ब्रांड नेम के अंदर मैंने शूज़ मांगे थे लेकिन उसने एबीबास के दे दिए, तो यहाँ पे भी मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है क्योंकि मैंने उसको पर्टिकुलर ब्रांड बता के ही बुक, अ, गुड्स से जो मांगे थे। सेल्स बाय सैंपल इंस्पेक्शन, आप कभी माता वैष्णो देवी पे गए हो, आपने कहा कि हमको अखरोट दिखा दो, वॉलनट दिखा दो, उन्होंने क्या है जब वो सैंपल दिखाते हैं तब तो वो काफ़ी अच्छे लगते हैं, मतलब कि इजीली वो ब्रोक हो जाते हैं, बट जब वो पैक करके देते हैं तो वो कुछ और ही निकलते हैं। तो यहाँ पे भी क्या है, बायर की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती, ठीक है, क्योंकि उसने उसके साथ कहीं ना कहीं फ्रॉड किया है। इसके बाद कैविएट वेंडेटर, अब जिस तरह let the buyer be aware होता है इस तरह let the seller be aware, मतलब कि सेलर को भी अवेयर रहना चाहिए। मतलब क्या कि जब बायर कोई चीज़ लेने आया है तो कम से कम उसको पहले इन्फॉर्मेशन तो प्रोवाइड करो, एकदम गुड्स थोड़ा ना सेल करोगे, पहले थोड़ा सा उसको इन्फॉर्मेशन बताओगे गुड्स के बारे में कि क्या है गुड्स के अंदर, क्या है, क्या इसकी एक्सपायरी डेट है। तो ये कहीं ना कहीं जो है सेलर का अवेयरनेस बनती है कि उसको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करनी चाहिए। The person selling good is accountable for providing information about the good, कि उसको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करनी चाहिए। अब नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881, तो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट भी है, काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए, the negotiable instrument act was enacted in India 1881, तो कब इनेक्ट किया गया था? 1881 में। It extend to the whole of India, ये होल ऑफ इंडिया में इसको क्या है एप्लीकेबल है to the, uh, provision of the section 31 and 32 of the Reserve Bank of India Act 1934। तो ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के कौन से सेक्शन के अंदर इसको डिफाइन किया गया है? सेक्शन 31 एंड 32। तो ये सेक्शंस इसके काफी इंपॉर्टेंट है, सेक्शंस प्लीज आप याद रखना। अब इसको अनेक्ट कब किया गया था? 9 दिसंबर 1881 को इसको क्या किया गया था? अनेक्टेड किया गया था। और कमेंस्ड कब हुआ था? 1 मार्च नाइनटीन एटीन एटी टू। तो 1 मार्च 1882 को इसको कमेंस्ड किया गया था और अनेक्ट कब किया गया था? 9 दिसंबर। तो दोनों डेट्स इंपॉर्टेंट है, ये याद होनी चाहिए आपको। अब नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट की अगर डेफिनेशन की बात करें तो according to section 13 A of the act, negotiable instruments means a promissory note, bill of exchange or check payable either to order or to bearer, whether the word order or bearer appear on the instrument or not. कि नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट क्या है? कोई भी एक promissory note, bill of exchange या फिर चेक जो कि पेबल किया जा रहा है ऑर्डर किसी एक पर्टिकुलर को या बियरर को, ठीक है, वेदर द वर्ड ऑर्डर और bearer appear on the instrument, चाहे ऑर्डर और बियरर अपीयर हो या नहीं हो, ठीक है। तो मेनली हम नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में क्या क्या इंक्लूड करके चलते हैं? Promissory note, bill of exchange और चेक, ये तीन इंस्ट्रूमेंट्स मेनली हम मान के चलते हैं कि नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का पार्ट है एज सच। लेकिन इसके अलावा कुछ और इंस्ट्रूमेंट्स भी हैं, जैसे कि शेयर वारंट्स हो गया, डिबेंचर्स पेबल टू बियरर हो गया, dividend warrants are also treated as negotiable instrument, इसको भी हम ट्रीट करके चलते हैं नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को। लेकिन हमारे प्रोफेशनली वे में ये तीन इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो कि हम लोग ऊपर डिस्कस करें, जैसे कि promissory note, bill of exchange और चेक हो गया।
<clears throat> इसके बाद बात करते हैं करैक्टरिस्टिक्स क्या है नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट की। सबसे पहला क्या है प्रॉपर्टी। हम प्रॉपर्टी किसकी मान के चलेंगे, तो जो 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 क्या है ओनर है किसका, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का, is presumed to the owner of the property, वही माना जाएगा कि उस प्रॉपर्टी का ओनर है। इसके बाद टाइटल की बात की जाए, टाइटल क्या है, the transfer of the negotiable instrument is known as the holder in due course. जिसको नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफर किया जा रहा है, ठीक है, जो ट्रांसफर कर रहा है, जिसको किया जा रहा है, उसको हम कहेंगे holder in due course. A bonafide transferee for value is not affected by any defect on the title of the part of the transfer. अगर ट्रांसफर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में किसी भी तरह का कोई डिफेक्ट डालता है तो इस चीज़ के लिए जो है ट्रांसफरी को हम गलत नहीं समझेंगे, क्योंकि वो एक बोनाफाइड है। बोनाफाइड मतलब ट्रस्टवर्ती है, वो ट्रस्ट करके किसी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को एक्सेप्ट कर रहा है। जैसे कि मान लो किसी ने मेरे को चेक दिया, ठीक है, अब चेक दिया, मैं तो ट्रांसफर ही हो गया, अब मैं तो मान के चलूंगा कि वो चेक सही है, लेकिन हो सकता है वो चेक डिसऑनर भी हो जाए, तो वो मेरे ट्रस्टवर्ती हूँ, मैं एक बोनाफाइड जो है ट्रांसफर ही हूँ। इसके बाद बात करते हैं right. The transfer of the negotiable instrument can sue in his own name in case of dishonour. अगर मान लो किसी ने मेरे को नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट दिया, लाइक चेक दिया और वो डिसऑनर हो जाता है, तो मैं स्यू कर सकता हूँ किसके ऊपर, ट्रांसफर के ऊपर। प्रॉम्प्ट पेमेंट, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट के अंदर एक खास बात ये होती है, इसकी टाइमली पेमेंट होती है। आप चाहे चेक हो या फिर बिल ऑफ एक्सचेंज हो, इनकी जो पेमेंट्स होती है वो टाइमली होती है। टाइप्स ऑफ नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट। अब नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट कितने तरह के होते हैं? मेनली तीन तरह के होते हैं, मैंने आपको पहले बता दिया। सबसे मेनली जो है हमारे रिकॉग्नाइज जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है वो तीन तरह के हैं। कौन कौन से? प्रोमिसरी नोट हो गया, बिल ऑफ एक्सचेंज हो गया और चेक हो गया। इसके अलग कुछ अनरिकॉग्नाइज नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट भी हैं, वो कौन कौन से हैं? हुंडीज हो गया, शेयर वारंट हो गया, डिविडेंड वारंट हो गया, बैंकर्स हो गया, सर्कुलर नोट्स हो गया, बियरर डिबेंचर हो गया, debentures of Bombay port trust हो गया, रेलवे रिसिप्ट्स हो गया और डिविडेंड ऑर्डर्स हो गया। अब क्वेश्चन कैसे आ सकता है? क्वेश्चन ये आ सकता है, आपको मान लो दे सकता है which one of the following is not a negotiable instrument. तो इसमें से आपको तीन और चार दे देंगे पॉइंट्स और उसमें से पूछा जाएगा कि कौन सा नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट नहीं है, तो वो आपको बताना होगा। सबसे पहले डिस्कस करते हैं main instrument that is bill of exchange. अब बिल ऑफ एक्सचेंज जो है सेक्शन फाइव के अंदर इसको डिफाइन किया गया, of the negotiable instrument act के सेक्शन फाइव के अंदर बिल ऑफ एक्सचेंज को डिफाइन किया गया है। अब बिल ऑफ एक्सचेंज क्या होता है? देखो बिल ऑफ एक्सचेंज अगर नॉर्मली उसमें बात करें, मान लो एक सेलर है, एक कौन है, बायर है, ठीक है। अब ये बायर जो है ये जाता है सेलर के पास। बायर जो है, एक पेन ले लेते हैं, एक सेलर है और एक कौन है, बायर है। अब ये बायर जाता है सेलर के पास, उसको कहता है भाई मेरे को तीन हज़ार रुपये के गुड्स दे दे। सेलर कहता है कोई बात नहीं, ले ले भाई तीन हज़ार रुपये। जब वो तीन हज़ार रुपये गुड्स देता है उस टाइम पे बायर कहता है कि भाई मेरे पास पैसे नहीं है, कुछ अरेंजमेंट कर दे, किसी तरह से कर दे कि तेरा भी लॉस ना हो मेरा भी हो। सेलर कहता है चल ठीक है, मैं तेरे को ना बिल ऑफ एक्सचेंज ड्रोन करके दे देता हूँ। तो यहाँ पे एक चीज़ याद रखना, जो बिल ऑफ एक्सचेंज है उसको ड्रोन कौन करता है, सेलर ही करता है। जो गुड्स सेल कर रहा है वही उसको ड्रोन करता है। तो bill of exchange is drawn by the seller and sign by, इसको एक्सेप्ट करना होता है किसके थ्रू, बायर के थ्रू। और जब तक बायर इसको एक्सेप्ट नहीं करता इस तब तक ही इसको हम क्या कहते हैं, ड्राफ्ट कहते हैं। सिर्फ इस ड्राफ्ट के नाम से जाना जाता है। बिल ऑफ एक्सचेंज हम इसको तब कहते हैं जब इसको सेलर एक्सेप्ट कर लेगा। और एक्सेप्ट कैसे करेगा, जब इस जो उसने ड्रोन किया है इसके ऊपर वो साइन करेगा, तभी इसको एक्सेप्टेड माना जाएगा। और एक्सेप्ट करने के बाद वो उसको जाके क्या कर सकता है, डिस्काउंट भी करवा सकता है, किसमें से, बैंक में जाके उसको क्या कर सकता है, डिस्काउंट भी करवा सकता है अगर चाहे तो। डिस्काउंट के टाइम पे क्या है, बैंक जो है मान लो अगर सौ रुपये का बिल है तो बैंक क्या करेगा, नाइन्टी सिक्स रुपये उसको दे देगा, चार रुपये जो है अपना खुद का प्रॉफिट निकाल लेगा उसके अंदर। और जब टाइमली मान लो थर्टी मान लो तीन महीने का बिल ऑफ एक्सचेंज है तो तीन महीने बाद जो है वो बैंक में हंड्रेड रुपीज़ के हंड्रेड रुपीज़ जमा करवा के आ जाएगा। तो इस वक्त चार रुपये का जो है बैंक को बेनिफिट हो जाएगा। तो इस तरह का कुछ जो है ट्रांजेक्शन की जाती है, इसको हम कहते हैं bill of exchange. Hope so आपको समझ आ गया होगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट में। तो हमने इसका एग्जांपल देख ही लिया है। अब essentials conditions of bill of exchange. Bill of exchange की एसेंशियल्स कंडीशंस कौन कौन सी होती हैं? सबसे पहले तो बिल ऑफ एक्सचेंज हमेशा एक राइटिंग के अंदर होता है, जो इसको ड्रॉन किया जाता है किसके थ्रू, सेलर के through. It must be signed by the drawer, it must be signed by the drawer, sorry drawers के थ्रू साइन नहीं किया जाता है, ये ड्रॉई के थ्रू साइन किया जाता है। ड्रोन तो इसको कौन करता है, सेलर uh, करता है, और साइन किसके थ्रू किया जाता है, ड्रॉई के थ्रू किया जाता है। The drawer, drawee and payee may be certain, the sum payable may also be certain. कितना सम हमको दिया जा, दिया जाएगा इसके अंदर सर्टेन होता है, कितने अमाउंट का इसको ड्रॉन किया जाएगा। It should be properly stamped, तो इसको स्टैम्प प्रॉपरली किया जाता है। The order must be unconditional. सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये अनकंडीशनल के अंदर कोई भी कंडीशन नहीं दी जाती, किसी भी तरह का कोई कंडीशन नहीं लगाई जाती, ये एक अनकंडीशनल ऑर्डर होता है। चलिए, parties under the bill of exchange. अब बिल ऑफ एक्सचेंज के अंदर कौन कौन सी पार्टीज होती हैं? सबसे पहला आता है ड्रॉयर, फिर आता है ड्रॉई, और फिर आता है कौन, पेई। अब ड्रॉयर कौन होता है? ड्रॉयर वो होता है जो बिल ऑफ एक्सचेंज को ड्रॉन कर रहा है। जनरली जो सेलर होता है वही कौन होता है, हमारा ड्रॉयर होता है। ड्रॉई कौन होता है? Is a person whom the bill of exchange is drawn, जिसके नाम पे ड्रॉन किया जाता है वो होता है drawee. Drawee is the purchaser और debtor of the goods whom the bill of exchange is drawn. उसके बाद आता है पेई। अब पेई कौन है? पेई वो है जिसको जनरली क्या है, पेमेंट हमने पेड करनी है। Payee is the person to whom the payment is to be made. The drawer of the bill himself to be the payee. जो ड्रॉ जो ड्रॉ कर रहा है उसको बिल को, वो खुद भी पेई हो सकता है, ठीक है। अगर मान लो जैसे उसने क्या करा, बिल बना के दे दिया और ड्रॉई के नाम पे बिल बनाया, ड्रॉई बैंक में गया, बैंक से उसको डिस्काउंट कराया, पैसे ला के किसको दे दिए, उसने उसको दे दिए ड्रॉअर को। तो ड्रॉअर भी यहाँ पे क्या हो सकता है, पे हो सकता है। The payee may be change in the following situation. In case the drawer got the bill discounted, the person who can discount the bill may become the, जो डिस्काउंट करवा रहा है वो भी पे हो सकता है। In case the bill is endorsed in favour of a creditor, the drawer the creditor will become the payee. तो क्रेडिटर भी यहाँ पे क्या हो सकता है, पे हो सकता है। क्लासिफिकेशन ऑफ बिल। अब बिल को अगर हम क्लासीफाई कर सकें, बिल को क्लासीफाई किया गया है काफ़ी टाइप्स में, देख लेते हैं। सबसे पहला है इनलैंड और फॉरेन बिल, सेकंड है time and demand bill, third है trade and accommodation bill.
सबसे पहले बात करते हैं इनलैंड बिल। इनलैंड बिल कौन सा होता है? जो कि इंडिया में क्रिएट किया गया हो, जो बिल इंडिया के अंदर ही ड्रोन किया हो, लेकिन उसकी पेमेंट अगर आप चाहो तो इंडिया में भी हो सकती है और आउटसाइड इंडिया भी हो सकती है। फॉरेन बिल कौन सा है? जो फॉरेन में ड्रोन किया गया हो। टाइम बिल कौन सा होता है? जिसके अंदर हमने पर्टिकुलर टाइम की कंडीशन लगा रखी हो कि इतने टाइम के लिए इस बिल को ड्रोन किया जाएगा, इस टाइम बाद जो है एक्सपायर हो जाएगा। डिमांड बिल कौन सा होता है? जो डिमांड बेस्ड होता है, डिमांड करने पर ही क्या किया जाता है, उसकी पेमेंट की जाती है। इसके बाद ट्रेड बिल, जो एक पर्टिकुलर ट्रेड्स रिगार्डिंग ही ट्रांजेक्शन, ट्रेड रिगार्डिंग ट्रांजेक्शन के में ही क्रिएट किया जाता है। उसके बाद एकोमोडेशन बिल कौन सा होता है? जो किसी की फाइनेंशियल हेल्प करने के लिए ड्रोन किया जाता है। चलिए इसके बाद अगर हम बात करें प्रोमिसरी नोट, अब हम बात करते हैं प्रोमिसरी नोट की। अब प्रोमिसरी नोट कौन से सेक्शन के अंदर डिफाइन किया गया? सेक्शन 4 के अंदर। सबसे इंपॉर्टेंट इसके सेक्शंस होते हैं। अब प्रोमिसरी नोट भी कहीं ना कहीं जो है बिल ऑफ एक्सचेंज की तरह है, लेकिन ये ड्रोन किसके थ्रू किया जाता है? ये ड्रोन किया जाता है ड्रॉई के थ्रू, ठीक है, ड्रॉर ड्रॉई। अब ड्रॉई के थ्रू इसको ड्रोन किया जाता है जो प्रॉमिस कर रहा है। मान लो सेलर है और बायर है, बायर कहता है कि मैं आपको 3 महीने बाद 3000 रुपये दे दूंगा। अब ब्राई सॉरी बायर ही जो है इसको क्या करेगा? ड्रोन करेगा, ठीक है। कंटेनिंग एंड अनकंडीशनल अंडरटेकिंग, तो यहाँ पे भी अनकंडीशनल ऑर्डर होता है, किसी तरह की कोई कंडीशन नहीं होती। और sign by the maker to pay a certain, और साइन भी कौन करता है? मेकर ही करता है। याद रखना बिल ऑफ एक्सचेंज को भी साइन कौन करता है? मेकर ही करता है। बाय मिस्टेक मैंने आपको ड्रॉ कह दिया, लेकिन उसको साइन कौन करता है? मेकर ही करता है। तो वहाँ पे मेकर कौन था? ड्रॉयर था, तो ड्रॉयर ही उसको साइन करेगा। और बिल ऑफ प्रोमिसरी नोट में ड्रॉयर कौन है? ड्रॉई ही है, मतलब कि जो डेटर है वो ड्रॉई है और वही उसको क्या करेगा? साइन करेगा। काफ़ी कंफ्यूजन है बिल ऑफ एक्सचेंज में और इसमें, तो इसी कंफ्यूजन को आपको दूर करना है। याद रखना ये थोड़ा थोड़ा कंफ्यूजिंग सा है। अब की फीचर्स कौन से हैं? It must be in writing, again ये भी राइटिंग के अंदर होना चाहिए। It must certainly and express promise और क्लियरली अंडरस्टैंडिंग टू पे। तो इसमें क्या है, एक एक्सप्रेस प्रॉमिस होना चाहिए कि मैं खुद से एक्सप्रेस करके दिखाऊं कि I promise to pay you a sum of 3000 at the particular date. Promise to pay and unconditional, एक अनकंडीशनल प्रॉमिस होना चाहिए। It should be signed by the maker, और ये साइन किसके थ्रू होना चाहिए? मेकर के थ्रू होना चाहिए। Parties of the promissory note, अब प्रोमिसरी नोट की पार्टीज कौन कौन सी होती हैं? तो इसकी 3 पार्टीज होती हैं, एक होता है ड्रॉयर, एक होता है ड्रॉई और एक होता है पे। अब ड्रॉयर कौन होता है? A drawer is a borrower और debtor who promise to pay the debt to a money lender. Lender. तो एक ड्रॉयर कौन होता है? <clears throat> जो प्रॉमिस कर रहा है कि मैं आपको इतना सम पे कर दूंगा। ड्रॉई कौन होता है? जिसके नाम पे जो है bill draw promise note drawn किया जा रहा है वो ड्रॉई है, जिसको पे करना है। A payee is someone to whom the payment is made. अब ड्रॉई और पे दोनों सेम भी हो सकते हैं और दोनों अलग अलग भी हो सकते हैं। टाइप्स ऑफ प्रोमिसरी नोट। अब प्रोमिसरी नोट कई तरह के हैं, जैसे कि पर्सनल प्रोमिसरी नोट हो गया, कमर्शियल नोट्स हो गया, रियल एस्टेट नोट्स हो गया, इन्वेस्टमेंट नोट्स हो गया, प्रोमिसरी नोट्स हो गया। तो इनमें से क्वेश्चन नहीं आते जनरली, पढ़ना चाहो तो पढ़ लेना। इसके बाद हम बात करते हैं चेक। चेक को कहाँ, कौन सेक्शन के अंदर डिफाइन किया गया है? सेक्शन 6 के अंदर जो है चेक को डिफाइन किया गया है। A cheque is a bill of exchange drawn on a specified banker, जो कि एक स्पेसिफाइड बैंकर के नाम पे ड्रॉन किया जाता है।
And not express to be payable otherwise than on demand. तो ये डिमांड बेस्ड होता है, जो चेक होता है डिमांड, डिमांड करने पर ही हम चेक ड्रॉन करके देते हैं किसी को। A cheque is a bill of exchange with two more qualification, namely is drawn on a specified banker. Generally cheque क्या है, एक बिल ऑफ एक्सचेंज का ही टाइप है, लेकिन इसमें दो कंडीशन स्पेसिफाइड है कि एक स्पेसिफाइड बैंकर के नाम पे ही ड्रॉन किया जाएगा, दूसरी बात यह है कि पेबल ऑन डिमांड, ये डिमांड करने पर ही पेबल किया जाएगा, ठीक है। तो ये डिमांड बेस्ड है, वो टाइम बेस्ड था। बिल ऑफ एक्सचेंज क्या था, टाइम बेस्ड था कि हम टाइम बना रहे थे कि तीन महीने बाद जो है आप क्या कर सकते हो, इसकी पेमेंट जो है <clears throat> डिस्काउंट करवा सकते हो इसको। Consequently all cheques are bill of exchange but all bills are not cheque. तो आपको एक चीज याद रखनी है, असर्शन रीजन में डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है कि all cheques are bill of exchange, जितने भी चेक्स होते हैं सारे के सारे बिल ऑफ एक्सचेंज होते हैं, बट सारे के सारे बिल ऑफ एक्सचेंज चेक नहीं होते हैं। अब पार्टीज कौन कौन से होती है, एक ड्रॉयर होता है जो इसको ड्रॉन कर रहा होता है, पे ही होता है the person whom the amount is paid, जिसके नाम जिसको अमाउंट पेड किया जा रहा है वो होता है पे ही होता है, और जिस बैंक के नाम से इसको ड्रॉन किया जा रहा है वो होता है ड्रॉई, ठीक है। जैसे कि एच डी एफ सी हो गया, एस बी आई नाम बैंक का चेक हो गया या एच डी एफ सी का हो गया, तो ये क्या हो गया हमारे पे ही हो गए, ओ सॉरी ड्रॉई हो गए। अब distinction between bill of exchange and cheque, तो बिल ऑफ एक्सचेंज और चेक के बीच में क्या डिफरेंस है ये जान लेते हैं एक बार। A bill of exchange is usually drawn on some person और फर्म। एक बिल ऑफ एक्सचेंज जो है यूजुअली ड्रॉन किया जाता है किसी एक पर्टिकुलर पर्सन के नाम पे या फर्म के नाम पे, जबकि चेक जो है हमेशा ड्रॉन किया जाता है ऑन ए बैंक, बैंक के नाम पे ही, बैंक के नाम पे ही चेक जो है ड्रॉन किया जाता है। It is essential that a bill of exchange must be accepted. अब बिल ऑफ एक्सचेंज जिसके नाम पे मैं ड्रॉन कर रहा हूँ उसको एक्सेप्ट करना जरूरी होता है, but a cheque doesn't require any such acceptance, लेकिन चेक के अंदर किसी तरह की कोई एक्सेप्टेंस की रिक्वायर्ड नहीं होता। एक ग्रेस ऑफ थ्री डेज, तीन दिनों का टाइम जो है अलाउड किया जाता है कि इसके अंदर बिल ऑफ एक्सचेंज के अंदर, but no grace is given in the cheque, cheque के अंदर ऐसी कोई ग्रेस नहीं दी जाती है। Notice of dishonour of a bill is necessary, in case अगर बिल डिसऑनर हो जाता है तो उसका नोटिस देना जरूरी होता है, बट चेक के केस में इस तरह किसी तरह का कोई नोटिस देना जरूरी नहीं होता। A bill of exchange must be properly stamped, bill of exchange जो है प्रॉपरली स्टैम्प्ड होना जरूरी है, जबकि चेक के अंदर ऐसी कोई नहीं जरूरत नहीं है कि उसको प्रॉपरली स्टैम्प्ड हो या ना हो। अब हम डिस्कस करते हैं कंपनीज एक्ट 2013। एक ब्रॉड टॉपिक है कंपनीज एक्ट, लेकिन हम इसको इतना ब्रॉड नहीं डिस्कस करेंगे, हम इसको नैरो वे में ही डिस्कस करके चलेंगे। चलिए, सबसे पहले कंपनीज एक्ट के अंदर कितने सेक्शंस हैं। कंपनीज एक्ट के अंदर दो चार सौ सत्तर, फोर सेवेंटी सेक्शंस जो है इसके अंदर इंक्लूड हैं। मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या है कंपनीज एक्ट का, to provide free access to entrepreneurs to the open global market, मतलब कि जितने भी एंटरप्रेन्योर्स हैं जो अपनी बिजनेस को ओपन करना चाहते हैं, एंटरप्राइजेस को ओपन करना चाहते हैं, उनको फ्री एक्सेस प्रोवाइड करना, ग्लोबल लेवल तक वो अपना ओपन कर सकते हैं। To ensure the transparency and accountability, मतलब जितने भी कॉर्पोरेट्स वर्किंग कर रही है उनके अंदर ट्रांसपेरेंसी लेके आना, वो अपने जो इंटरनल वर्किंग है उसको डिस्क्लोज करें, ठीक है, ताकि शेयर होल्डर्स के अंदर इन्वेस्ट कर सके, वो फ्रीली जो इन्वेस्टर्स हैं उनको हर एक चीज़ का ट्रांजेक्शन का पता रहे। To protect the interest of investors, investors के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना भी एक क्या है ऑब्जेक्टिव है कंपनीज एक्ट का। अब इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या है इसके, the private companies can now have maximum of 200 members. जो प्राइवेट कंपनी है उसके अंदर कितने मेंबर्स हो सकते हैं, कम से कम टू मेंबर्स, मैक्सिमम जो है टू मेंबर्स हो सकते हैं उसके अंदर। The concept of one person company has been introduced.
बाय दिस एक्ट, तो वन पर्सन कंपनी मतलब कि एक ही पर्सन के थ्रू कंपनी भी अब रन की जा सकती है, जिसका एक पर्सन, जनरली हम क्या करते थे बिजनेस के केस में बात करते थे सोल प्रोप्राइटर बिजनेस के बारे में, लेकिन अब one person company, one person भी कंपनी को चला सकता है अगर चाहे तो। The non banking financial company will now be govern by RBI. अब जो है नॉन, पहले क्या था एनबीएफसी जो था कंपनीज एक्ट 1956 के अकॉर्डिंग इसको रेगुलेट किया जाता था, बट अब जो है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी जो है इनको कौन गवर्न करेगा, आरबीआई। इनको क्या आरबीआई गवर्न करेगा। The permissible limit of 9 months of holding annual general meeting from the date of its incorporation. जो परमिसेबल लिमिट है 9 मंथ्स की, लेकिन अब इसको 6 मंथ्स कर दिया है for the holding of annual general meeting. तो एनुअल जनरल मीटिंग इनकॉर्पोरेशन के बाद जो है एनुअल जनरल मीटिंग करने का एक पर्टिकुलर टाइम होता है, कितने टाइम के अंदर आपको एक एजीएम करनी करनी है, तो वो जो है 9 मंथ्स का डिसाइड है, बट अब इसको 6 मंथ्स कर दिया है। The 2013 act specifically provides that the books of accounts must be kept in electronic form. अब 2013 एक्ट कंपनीज एक्ट के अंदर ये स्पेसिफिकली डिफाइन किया हुआ है कि आपको जितने भी अपने डॉक्यूमेंट्स हैं वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में आपको संभाल कर रखने हैं अपने पास। It has been made mandatory that the prescribed class और class of companies shall have at least one women director, कि आपके जो क्लास ऑफ कंपनीज है उसमें एक वुमेन डायरेक्टर तो होनी जरूरी है ही है, ठीक है। उसके बाद every listed company to have at least one by third of the total number of directors on its board are independent directors, कि one by three total number of directors का वन बाई थ्री जो डायरेक्टर्स हैं वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स होने चाहिए, ठीक है। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स होने चाहिए जो कि शेयर होल्डर्स के थ्रू अपॉइंट किए हुए होने चाहिए। Independent directors are those directors. चलिए अब टाइप्स ऑफ कंपनीज। अब कंपनीज कितनी तरह की होती है? जनरली हम जब बात करते हैं ना कंपनीज की, हम सोचते हैं यार एक प्राइवेट होती है एक पब्लिक होती है। नहीं, कंपनीज काफ़ी तरह टाइप्स की होती हैं, उनके बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे पहला on the basis of incorporation. Incorporation के बेसिस पे अगर हम बात करें, एक होता है चार्टेड कंपनी। चार्टेड कंपनी जब हम पुराने टाइम की बात करें राजा महाराजाओं के बारे में, जब फॉर्म बाय द किंग और queen and have unlimited rights, जो कि राजाओं के थ्रू बनाई गई थी कंपनीज, वो होती हैं चार्टेड कंपनीज। करंटली इस तरह की कंपनी आप देखने को नहीं मिलती हैं। उसके बाद हम बात करें statutory companies incorporated by the separate act. जो जो गवर्नमेंट है सेपरेट एक्ट लगा के जो कंपनीज को बनाती है उसको कहते हैं कौन सी, स्टैचुरेटरी कंपनी। जैसे कि एलआईसी हो गया, आरबीआई हो गया, ये स्पेशल इनके एक्ट बने हुए हैं, एक्ट के थ्रू इन कंपनी को क्या बनाया, इन कंपनी को बनाया गया है, तो these are called the statutory companies. एक होती है रजिस्टर्ड कंपनी, जो कि कंपनीज एक्ट के अंदर रजिस्टर्ड है, उनको हम कहते हैं रजिस्टर्ड कंपनीज। उनका लाइबिलिटी, लाइबिलिटी के बेस पर होता है एक अनलिमिटेड लाइबिलिटी, एक होता है लिमिटेड लाइबिलिटी। अनलिमिटेड लाइबिलिटी है जिसके अंदर जो मेंबर्स हैं उनकी लाइबिलिटी क्या है, अनलिमिटेड है। अगर कल को कंपनी इंसॉल्वेंट हो जाती है तो उनको अपने पल्ले से भी पैसे, अपने पास से भी पैसे मिला के उनको पे करने पड़ेंगे क्रेडिटर्स को। एक है लिमिटेड लाइबिलिटी, लाइबिलिटी लिमिटेड है, जितना उनका शेयर बनता है वो उतना ही अमाउंट देने के लाइबल है इन केस कंपनी इंसॉल्वेंट हो जाती है तो। On the basis of transferability of shares, एक होती है private company, member doesn't have the right to transfer, members के पास राइट नहीं होता कि वो शेयर्स को ट्रांसफर कर सके। But in the case of public company जो मेंबर्स हैं वो इजीली ट्रांसफर कर सकते हैं अंडर द स्टॉक मार्केट। आप देखते होंगे कि आप आज शेयर्स बेच रहे हैं, आज खरीद रहे हैं, तो हम ट्रांसफर कर सकते हैं। On the basis of ownership, एक गवर्नमेंट कंपनीज होती है जिसके पास 51% जो है गवर्नमेंट के पास शेयर होता है उस कंपनी का। एक होती है होल्डिंग कंपनी जिसके अंदर जो है एक पर्सन, एक कंपनी दूसरी कंपनी को होल्ड करके चलती है, मतलब कि ए कंपनी, मान लो कोई कंपनी है, उसके पास 51% से ज़्यादा शेयर है किसके, बी कंपनी के, तो वो क्या कहलाएगी, बी कंपनी की होल्डिंग कंपनी। और बी कंपनी क्या बन गई, होल्डिंग कंपनी की सब्सिडरी कंपनी बन चुकी है, ठीक है। ऑन द अदर कंपनीज कुछ बात करें, एमएनसी, एमएनसी कौन सी होती है, whose operation is more than one country, एक कंट्री से ज़्यादा कंट्री में इसका क्या होता है, ऑपरेशन होता है, उसको हम क्या कहते हैं, एमएनसी। अनरजिस्टर्ड और इलीगल एसोसिएशन कौन सी होती है, जो कि वॉयलेट्स करती है, मतलब कि इलीगल एसोसिएशन जो इलीगल वर्क कर रही है, लेकिन कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग जो वॉयलेट करेगी section 464 of the companies act. अब इस सेक्शन में कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है, उनको आप पढ़ लेना। इस सेक्शन को कोई वॉयलेट करती है तो उसको हम क्या कहेंगे, अनरजिस्टर्ड और इलीगल एसोसिएशन कहेंगे। एक होती है इन्वेस्टमेंट कंपनी, जिसका मेनली प्रिंसिपल बिजनेस ही यही होता है कि वो क्या करती है, एक्वायर करती है स्टॉक्स और शेयर्स को, उसको हम कहते हैं इन्वेस्टमेंट कंपनी। एक होती है कंपनीज विद चैरिटेबल ऑब्जेक्ट, मतलब चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन जिसको हम कहते हैं, उसको जिसका काम क्या है, नॉन प्रॉफिट मोटिव के लिए जो वर्क करती है। उसके बाद वन पर्सन कंपनी हम पहले पढ़ चुके हैं, operated by only one member, जो कि वन मेंबर के थ्रू ऑपरेट की जाती है, वो होती है वन पर्सन कंपनी। तो हमने फटाफट डिफरेंट टाइप्स की कंपनीज डिस्कस कर ली हैं, होप सो आपको समझ आ गई होंगी। अब हम बात करते हैं फॉर्मेशन ऑफ कंपनी। कंपनी किस तरह फॉर्म की जाती है, क्या प्रोसेस होता है। एक लास्ट टाइम पता नहीं 2018 या 19 में क्वेश्चन आया हुआ है कि एक प्रोसेस पूछ लिया था कि इसमें प्रोसेस पूछ बताओ कि क्या प्रोसेस होगा, नेक्स्ट स्टेप क्या होगा इसका, तो आपको प्रोसेस भी पता होना चाहिए। सबसे पहला होता है प्रीलिमिनरी एक्टिविटीज। देखो कंपनी स्टार्ट करने से पहले जो उसके प्रमोटर्स होते हैं काफ़ी सारे प्रीलिमिनरी एक्टिविटीज परफॉर्म करते हैं, जैसे कि कंपनी का नेम डिसाइड करना, प्लेस डिसाइड करना, प्लेस ऑफ रजिस्ट्रेशन डिसाइड करना और डॉक्यूमेंट्स तैयार करना, ये सारे जो है प्रीलिमिनरी एक्टिविटीज़ का काम होता है। उसके बाद आता है डॉक्यूमेंट्स टू बी रजिस्टर्ड। जो डॉक्यूमेंट्स जैसे कि मेमोरेंडम हो गया, आर्टिकल्स हो गया, ये डॉक्यूमेंट्स तैयार तो कर लिए, अब इन डॉक्यूमेंट्स को रजिस्टर्ड भी करवाना है रजिस्ट्रार के पास। तो क्या काम है, documents to be filed with the registrar. फिर है सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। जब रजिस्ट्रार के पास हमको फाइल करवा देते हैं, सही से सक्सेसफुली हो जाता है, तो हमको एक सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, मतलब कि इस चीज़ का प्रूफ मिल जाता है कि हमने हमारी कंपनी अब रजिस्टर्ड हो चुकी है। अगर कोई प्राइवेट कंपनी होगी तो वो यहीं से अपना काम स्टार्ट कर लेगी, उसको आगे के दो स्टेप करने की जरूरत नहीं है। बट इन केस अगर वो कोई पब्लिक कंपनी होगी तो उसको रजिस्टर्ड करवाने के बाद उसको क्या करना है, इशू ऑफ प्रोस्पेक्टस, प्रोस्पेक्टस को इशू करना है, क्योंकि उसको अब कैपिटल भी तो लानी है अपनी कंपनी के अंदर, तो कैपिटल लाने के लिए उसको प्रोस्पेक्टस को इशू करना पड़ेगा। तो प्रोस्पेक्टस इशू करने के बाद यहाँ पे रेड हियरिंग प्रोस्पेक्टस आ जाता है, शेल्फ प्रोस्पेक्टस आ जाता है, काफ़ी तरह के प्रोस्पेक्टस हैं जो इशू किए जाते हैं। उसके बाद कैपिटल सब्सक्रिप्शन, तो एक मिनिमम कैपिटल जो है सब्सक्रिप्शन डिसाइड किया जाता है कि आपको 90% जो है जितना आप इशू कर रहे हो उसका 90% तो है आपके पास आ ही जाना चाहिए, मतलब एटलीस्ट पीपल सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। अगर नहीं सब्सक्राइब करते तो आप अंडरराइटर्स की हेल्प लेके उसको कंप्लीट करवा लेते हो। तो ये लास्ट स्टेप है आपका capital subscription in case of public companies. Hope so आपको इन्फॉर्मेशन भी समझ आ गई होगी। देखो मैं ज़्यादा डीप नहीं जा रहा, डीप डाउन क्वेश्चन आता भी नहीं है, अगर आना होगा तो ऊपर ऊपर से ही आ जाएगा, वो मैंने आपको कवर अप कर दिया है। अब टाइप्स ऑफ कंपनी मीटिंग, अब कंपनी मीटिंग को डिस्कस करते हैं। कंपनीज मीटिंग कितनी तरह की होती हैं? कंपनीज मीटिंग चार तरह की होती है।
ब्रॉडली अगर हम बात करें, एक होती है board of director meeting, share holder meeting, creditors meeting, debentures holder meeting. चलिए अब meetings of board of director. अब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग की बात करें, अब सीधी सी बात है, जब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बैठ के कोई मीटिंग कर रहे हैं तो कोई ना कोई इंपॉर्टेंट मैटर्स की बात कर रहे होंगे। यार जब कंपनी के बड़े-बड़े मालिक बैठ के बात कर रहे हैं आपस में या मीटिंग कर रहे हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट डिसीजन जो है लिए जाते हैं। तो इस मीटिंग के अंदर जो है इंपॉर्टेंट डिसीजंस, पॉलिसीज के बारे में डिस्कस किया जाता है, वो किसमें किया जाता है, meeting of the board of directors. Under this meeting, all important matters relating to the company and policies are discussed. Since the administration of the companies lies in the hand of board, it should meet frequently for the proper conduct of the business of the company. अब इनकी जो मीटिंग होती है ना वो फ्रीक्वेंटली होती है, मतलब टाइमली होती रहती है, क्योंकि इनको इंपॉर्टेंट मैटर्स पर डिस्कस करना है। ठीक है, इंपॉर्टेंट मैटर्स के रिगार्डिंग डिस्कस करना है, मान वीकली होगी, मंथली होगी, क्वार्टरली होगी, तो ये करते रहते हैं, टाइमली मीटिंग्स जो है करते रहते हैं। तो इस meeting of board of directors. इसके बाद आते हैं मीटिंग ऑफ शेयर होल्डर। जो सबसे इंपॉर्टेंट मीटिंग्स होती है वो मीटिंग ऑफ शेयर होल्डर ही होती है, जहाँ, जहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। इसके अंदर तीन तरह की मीटिंग आती है, एक होती है स्टैचुरेटरी मीटिंग्स, एक होती है एनुअल जनरल मीटिंग्स, एक होती है एक्स्ट्राऑर्डिनरी मीटिंग। अब स्टैचुरेटरी मीटिंग क्या है, कंपलसरी मीटिंग। ये कौन सी मीटिंग होती है, this is the first meeting, जो सबसे पहले जब कंपनी बनने के बाद जो सबसे पहले मीटिंग करवाई जाती है वो होती है statutory meetings. After the commencement of business, the board of holding a meeting of the shareholder within 9 months from the date of commencement. और ये कंपलसरी है कि आपको कम within six month, six months के अंदर जो है आपको जो है स्टैचुरेटरी मीटिंग जो है कंडक्ट करनी होगी, फर्स्ट मीटिंग जो है कंडक्ट करनी होगी। पहले जो जो टाइम था ये 9 मंथ्स का था, बट अब घटा के इसको 6 मंथ का कर दिया है कि आप अगर मान लो जनवरी में आपकी इनकॉर्पोरेट होती है तो जून तक आपको जो है फर्स्ट मीटिंग कर लेनी है कंपनी के अंदर। उसके बाद आता है annual general meeting. Annual general meeting कौन सी है, नाम से पता लग रहा है कि आपको एक साल में एक मीटिंग करनी ही करनी है, एनुअली एक मीटिंग करनी करनी है। जैसे कि रिलायंस की जो मीटिंग है अब होने वाली है मार्च के में जो है, ओ सॉरी मार्च कह रहा हूँ, इसके जुलाई के एंड में जो है इसकी कोई मीटिंग होनी है, annual general meeting Reliance company की। The annual general meeting is one of the important meeting. It is usually held one year. The gap between the two meetings should not be more than 15 months. याद रखना कि एनुअल जनरल मीटिंग के अंदर जो गैप्स है वो 15 मंथ से ज़्यादा नहीं हो सकता। मतलब अगर मान लो जुलाई में कोई मीटिंग हो रही है तो 15 मंथ्स, इसके बाद के जो 15 मंथ्स है उसके अंदर दूसरी मीटिंग भी हो जानी चाहिए। तो एक साल में एक मीटिंग होनी जरूरी है और 15 मंथ्स का गैप होना नहीं होना चाहिए। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मीटिंग्स कौन सी होती है? अब कई बार क्या होता है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मैटर्स के रिगार्डिंग जो है हमें मीटिंग करवानी पड़ जाती है। इसको कह सकते हैं अर्जेंट मीटिंग। मतलब मान लो कोई डायरेक्टर रिटायर, रिटायर हो रहा है या नया डायरेक्टर हमको चेंज करना है, इन मैटर्स के रिगार्डिंग हमको अर्जेंट मीटिंग बनानी पड़ती है, उसको कहते हैं extraordinary meetings. As the name suggest, this meeting are on to deal with the extraordinary matters. तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मैटर्स के रिगार्डिंग डील करने के लिए हम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मीटिंग्स बुलाते हैं, which falls outside the business of the annual general meeting. तो ये याद रखना, जो मैटर्स हमारे एजीएम के अंदर डिस्कस नहीं किए जाते ना, उन मैटर्स को हम डिस्कस करते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल, जनरल मीटिंग के अंदर डिस्कस करते हैं।
अब meetings of the debenture holder, the company are generally conducted when the company wants to vary the terms of security और to modify the rights और vary the rate of interest payable etcetera. अब डिबेंचर होल्डर की मीटिंग जो है जनरली वैसे तो होती नहीं है, लेकिन इनको जनरली तभी बुलाया जाता है जब हमको डिबेंचर होल्डर का रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है उनको चेंज करना पड़ता है, या हमने जो सिक्योरिटी उन्होंने गिरवी रखवा रखी है उसके रिगार्डिंग कोई बातचीत करनी होती है, तो उस टाइम पे जो मीटिंग कराई जाती है वो होती है डिबेंचर होल्डर्स मीटिंग। उसके बाद मीटिंग ऑफ क्रेडिटर। अब मीटिंग ऑफ क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स को तो भाई शक्ल ना ही दिखे इनकी तब भी अच्छा है, इनको तभी बुलाया जाता है जब कंपनी का दिवालिया निकलने को आ जाता है, जब कंपनी पूरी पूर्ण रूप से इंसॉल्वेंट होने के कगार पर होती है ना, तब क्रेडिटर्स को बुलाया जाता है। तब बुला के भी पूछा जाता है, हाँ भाई बताओ तुम थोड़ा बहुत लेके मान जाओगे या नहीं मानोगे, तो उस बात के लिए जो है क्रेडिटर्स को बुलाया जाता है, उसको हम कहते हैं meetings of creditors. Hope so चलिए फ्रेंड्स डिस्कस करते हैं अपना next important topic, that is limited liability partnership. Okay, अगर हम एक बेसिक इंट्रोडक्शन जानें एलएलपी एक्ट 2008 का, तो इस जस्ट लाइक इन सौतेला भाई कि ये क्या है, एक सौतेला भाई है किसका, पार्टनरशिप एक्ट 1932 और कंपनीज एक्ट 2013। इसमें जो है दोनों के फीचर्स इंक्लूड हैं, ठीक है, कंपनी के भी फीचर्स हैं और पार्टनरशिप के भी, फर्म के भी फीचर्स इसमें इंक्लूड हैं। चलिए डिस्कस करते हैं इसको। सबसे पहले इसको नोटिफाई कब किया गया था, थर्टी फर्स्ट मार्च 2009 को इसको नोटिफाई किया गया था। It combines both the advantage of company and partnership. इसमें पार्टनरशिप की भी एडवांटेज है और कंपनी की भी एडवांटेज है। As the name suggests, the liability of partner is limited and also focus on flexibility on the part of internal management. अब नाम सजेस्ट कर रहा है लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप, मतलब कि पार्टनर्स की लायबिलिटी कैसी है, लिमिटेड है। Okay, it works on body as body corporate, और ये एक कॉर्पोरेट की तरह वर्क करती है, मतलब कि लाइबिलिटी पार्टनर्स की लाइबिलिटी लिमिटेड होगी, ठीक है, परपेचुअल सक्सेशन हो गया, कोई आए जाए कोई फर्क नहीं पड़ता, कितने पार्टनर्स आ रहे जा रहे हैं इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, जो हमारी फर्म है वो चलती रहेगी। चलिए अब इसकी मेनली इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उसको जान लेते हैं। सबसे पहले तो एलएलपी जो है एक बॉडी कॉर्पोरेट है, कंपनी की तरह वर्क करती है, लीगल एंटिटी है, सेपरेट फ्रॉम इट्स पार्टनर। इसकी जो एंटिटी है पार्टनर से सेपरेट है, मतलब पार्टनर्स आते जाते रहेंगे लेकिन जो फर्म है वो कांस्टेंट की कांस्टेंट रहेगी। One partner is not responsible for other partners misconduct, कि एक पार्टनर जो है ना दूसरे पार्टनर के मिसकंडक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा, ठीक है। Minimum of two partners and no maximum limited, तो कम से कम दो पार्टनर्स होने चाहिए और मैक्सिमम लिमिट कोई भी नहीं है इसकी। The right and duties of partners is in LLP will be governed by the agreement. और जो एलएलपी के जो पार्टनर्स हैं सबसे पहले उनके बीच में एक एग्रीमेंट होता है और उस एग्रीमेंट के थ्रू ही उनके जो राइट्स हैं वो डिसाइड की जाती हैं, ड्यूटीज जो हैं वो डिसाइड की जाती हैं। Limited liability of partner to the extent of their contribution in the LLP. जो लाइबिलिटी है पार्टनर्स की वो एक लिमिटेड रहती है और जितना उनका शेयर होता है उस शेयर तक की उनकी जो लाइबिलिटी है वो लिमिटेड होती है। LLP shall maintain annual accounts. However, audit of the account is required if the contribution exceed 25 lakh. LLP के अकाउंट्स को ऑडिट करवाने की जरूरत तो पड़ती है, लेकिन वो तब पड़ती है जब उसके जो, अ, <clears throat> कंट्रीब्यूशन है वो एक्सीड हो जाता है 25 लाख से, या फिर टर्नओवर जो है वो 40 लाख से एक्सीड हो जाता है, उस टाइम पर जो है उसके अकाउंट्स को ऑडिट करवाने की जरूरत पड़ती है। अब हम बात करते हैं कंपटीशन एक्ट 2002। तो कंपटीशन एक्ट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट एक्ट है, इसके मेनली प्रोविजंस ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए, कंपटीशन एक्ट कब इनेक्ट किया गया था? इसको इनेक्ट किया गया था एमआरटीपी को रिप्लेस करके, 1969 को रिप्लेस करके जो है कंपटीशन एक्ट को इंट्रोड्यूस किया गया था। After the enactment of competition act 2002 इसकी दो अमेंडमेंट्स हुई हैं, एक 2007 में हुई है और एक 2009 में हुई है। और इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो यही था कि to promote positive competition in the Indian market. Indian market के अंदर कंपटीशन को प्रमोट करना ही इसका मेन ऑब्जेक्टिव था। अब इसके मेन ऑब्जेक्टिव्स डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला ऑब्जेक्टिव तो यही है to provide the framework for the establishment of competing commission. Competition, competition commission को एस्टेब्लिश करने के लिए फ्रेमवर्क प्रोवाइड किया गया था इसी एक्ट के according. To prevent monopolies, monopoly को प्रिवेंट करना भी इसका एक ऑब्जेक्टिव रहा है। To protect the freedom of trade, और जो ट्रेड हो रही है हमारी कंट्री के अंदर, जो वेरियस इंडस्ट्रीज के अंदर, उसको क्या करना, फ्रीडम प्रोवाइड करना, ये भी क्या है, एक ऑब्जेक्टिव रहा है। अब इसके मेजर प्रोविजन, इसके प्रोविजंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से पढ़ना। सबसे पहला आता है एंटी कॉम्पिटेटिव एग्रीमेंट। अब एंटी कॉम्पिटेटिव एग्रीमेंट कौन से सेक्शन के अंदर डिफाइन किया गया है? सेक्शन 3 के अंदर इसको डिफाइन किया गया है। इसका मतलब क्या है कि कोई भी एंटरप्राइजेस और एसोसिएशन ऑफ इंडिविजुअल्स इस तरह के एग्रीमेंट में नहीं आ सकती जिससे जो है कंपटीशन पर एडवर्स इफेक्ट पड़े। मतलब कि वो इस तरह का कोई भी एग्रीमेंट नहीं कर सकती कि आप कहो कि एक्विजिशन कर लिया या मर्जर कर लिया, इस तरह का कोई भी एग्रीमेंट नहीं कर सकते जिससे जो है कंपटीशन पर एडवर्स इफेक्ट पड़े। इट इंक्लूड्स, इसमें क्या क्या इंक्लूड्स होता है? डायरेक्टली अफेक्ट्स परचेज और sale price, indirectly affects purchase और sale price, limits production, limit supply और लिमिट टेक्निकल डेवलपमेंट। कि मान लो फर्म्स ने मिलकर क्या सोचा कि हम प्रोडक्शन को लिमिटेड कर देते हैं जिससे क्या होगा, ओवर डिमांड हो जाएगी और हम प्राइसेस को राइज कर लेंगे। तो ऐसी चीज़ करना जो है अपराध माना गया है under the anti competitive trade agreements. उसके बाद आता है अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन, कि अपनी पोजीशन का गलत इस्तेमाल नहीं करना। जैसे कि रिलायंस जियो था, उसने क्या है एकदम प्राइसेस को घटा के, बस स्टार्टिंग में फ्री में, फिर धीरे धीरे उसने प्राइसेस को इंक्रीज करा, मतलब इंडियन मार्केट को टोटली क्या कर लिया, कैप्चर कर लिया। ओके, तो जिसका जो है नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिला। तो एक तरह से ये कह सकते हैं कि हम इसने अब्यूज करा अपनी पोजीशन को। इसको डिफाइन किया गया under the section 4। According to this act, dominant position means any enterprises that enjoys the position and power in the Indian market which enables it to operate independently, जो उसको हेल्प करती है इंडिपेंडेंटली ऑपरेट करने के लिए, अफेक्ट्स इज कंपटीशन और कंपटीशन को अफेक्ट करती है। इसके बाद आता है रेगुलेशन ऑफ कॉम्बिनेशन। अब कॉम्बिनेशन को रेगुलेट करना, the term combination has a broad definition under the act, it includes. अब कॉम्बिनेशन के अंदर क्या होता है कि क्या है, दो कंपनीज क्या है आपस में क्या कर लेती है, मर्जर कर लेती हैं, ठीक है। तो वो कॉम्बिनेशन कैसे, एनी एक्विजिशन ऑफ शेयर्स, दूसरी कंपनी के शेयर्स को एक्वायर करके, या फिर वोटिंग राइट्स को एक्वायर करके, या असेट्स को कंट्रोल करके, या पार्टली टू मर्जर और अमलगमेशन ऑफ एंटरप्राइजेस। तो इस तरह का कॉम्बिनेशन करना जिससे एडवर्स इफेक्ट पड़े, इस तरह का कॉम्बिनेशन भी क्या है, तो सही नहीं माना जाएगा। ओके, चलिए अब हम बात करते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स। अब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स में हम तीन चीज़ें डिस्कस करेंगे, पेटेंट्स, ट्रेडमार्क्स एंड कॉपीराइट्स। सबसे पहले एक बेसिक इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स है क्या। ये एक एक्सक्लूसिव राइट्स है जो दिए जाते हैं किसको, पर्सन्स को, किस चीज़ के लिए, for the creation of their minds, invention, literacy and artistic work के लिए। ठीक है, these rights are outlined under the section 27 of the Universal Declaration of Human Rights. और इन राइट्स को कहाँ आउटलाइन किया गया, article 27 of the Universal Declaration of Human Rights. The importance of intellectual property was first recognise in the Paris Convention. सबसे पहले पेरिस कन्वेंशन के अंदर इसको रिकॉग्नाइज किया गया था, फिर बर्न कन्वेंशन के अंदर, और जो दोनों ट्रीटीज हैं ये एडमिनिस्ट्रेट किया जाता है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू। ठीक है, ये एक बेसिक इंट्रोडक्शन था। अब टाइप्स इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले आता है patents. A patent is used to prevent any invention from being created, sold or used by another party. अब पेटेंट्स किस लिए यूज किए जाते हैं? ताकि हम अपनी इन्वेंशंस को प्रोटेक्ट कर सके, किससे, किसी दूसरी पार्टी से, अनदर पार्टी से। इसको रेगुलेट किया जाता है under the Indian Patents Act 1970, applicable on product and processes. तो प्रोसेस पर भी एप्लीकेबल है और प्रोडक्ट पर भी एप्लीकेबल है। इसकी वैलिडिटी 20 ईयर्स के लिए रहती है और लेटेस्ट अमेंडमेंट 2006 में इसकी की गई थी। हु कैन अप्लाई, कौन पेटेंट्स के लिए अप्लाई कर सकता है? मैन्युफैक्चरर कर सकते हैं, रिसर्च साइंटिस्ट कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर डेवलपर कर सकते हैं, पीएचडी होल्डर कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं कैटेगरी ऑफ पेटेंट्स। पेटेंट्स की कैटेगरी कौन कौन सी है? सबसे पहला है utility. Utility protects patents, a utility patents protect the creation of new और इंप्रूव्ड प्रोडक्ट। अगर कोई आप इंप्रूव्ड प्रोडक्ट या इन्वेंटेड प्रोडक्ट कोई इंट्रोड्यूस करते हो तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम यूटिलिटी पेटेंट्स लेते हैं। डिज़ाइंस जो है, आप कोई नया डिज़ाइन, कोई किसी चीज़ का, कार का या किसी और चीज़ का डिज़ाइन क्रिएट करते हो, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम कौन सा लेते हैं, डिज़ाइन पेटेंट लेते हैं। और प्लांट पेटेंट किस चीज़ के लिए लेते हैं, a plant patents protects new kind of plant produced by cuttings. जो आप नया कोई प्लांट अगर आप इंट्रोड्यूस करते हो तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम प्लांट पेटेंट्स लेते हैं। तो ये तीन कैटेगरी है। पूछा जा सकता है which one of the following is not the category of patents, तो उसमें से आपको चार कैटेगरी दे रखी होगी, आपको एक सेलेक्ट करना होगा। अब हम बात करते हैं ट्रेडमार्क की। अब ट्रेडमार्क क्या है? Which allows consumer to easily identify the particular goods और सर्विस। मतलब कि ट्रेडमार्क्स क्या एक डिस्टिंक्ट कॉम्पिटिटिव एडवांटेज प्रोवाइड करते हैं किसको, ऑर्गेनाइजेशंस को। जैसे मैकडोनल्ड्स है, उसका अपना खुद का एक एम जो है वो एक सिंबल है, फेसबुक का अपना खुद का लोगो है। दीज आर द ट्रेडमार्क क्योंकि रजिस्टर्ड हैं। कम इनटू 1999, कब आया था ट्रेडमार्क? 1999 में आया था and validity is for 10 years. तो ट्रेडमार्क की वैलिडिटी कितने ईयर्स की रहती है? 10 ईयर्स की। It trademark can can in the form of text, phrase, symbol, sound, smell, colour scheme. तो ट्रेडमार्क किसी भी फॉर्म में हो सकता है। Although trademark use to identify service are usually called service marks. तो अब ट्रेडमार्क्स तो जनरली प्रोडक्ट्स के केसेस में होता है, लेकिन सर्विसेज के केसेस में क्या होता है, सर्विस मार्क होता है। अब आपको पता होना चाहिए कि ताजमहल जो है, एफिल टावर जो है, ये सब जो है ट्रेडमार्क के थ्रू इनको प्रोटेक्ट किया गया है। तो इस चीज़ का आपको पता होना चाहिए कि जितने भी ताजमहल है, ताजमहल है और एफिल टावर है, ये ट्रेडमार्क के अंडर इनको प्रोटेक्ट किया गया है। अब ट्रेडमार्क के सिंबल्स की बात करते हैं। आपने दो तरह के सिंबल देखा होगा, एक देखा होगा आपने टीएम, और उसके बाद देखोगा आर, आर के ऊपर क्या होता है, सर्कल होता है। अब जो टीएम जो सिंबल होता है वो कब मिलता है, जब स्टार्टिंग में कंपनी अपने अप्लाई करती है ट्रेडमार्क के लिए, सबसे पहले उसको टीएम का सिंबल मिलता है। जब वो टीएम का सिंबल हो जाता है उसके बाद जो है काफ़ी टाइम बाद जाके उसको आर का सिंबल मिलता है, ठीक है। और सर्विस के केसेस में जो मिलता है उसको एसएम का सिंबल दिया जाता है। होप सो आपको क्लियर हो गया होगा। अब कॉपीराइट, कॉपीराइट की बात करते हैं। It covers tangible forms of creation and original work for the example art, music, architectural drawings और इवन सॉफ्टवेयर कोड्स। तो जनरली क्या है, आर्टिशियंस के लिए, म्यूजिक्स के लिए जो अपने नए नए गाने निकालते हैं, इनके जो होता है वो कॉपीराइट्स के थ्रू इनको प्रोटेक्ट किया जाता है। The copyright owner has the exclusive right to sell publish. और जो कॉपीराइट ओनर है जिसने कॉपीराइट ले रखा है उसके पास एक्सक्लूसिव राइट है कि वो अगर वो चाहे तो सेल कर सकता है। जैसे कि आपने यूट्यूब की वीडियोस में देखा होगा, कई वीडियोस के अंदर सॉन्ग्स जो है बीच में इंक्लूड कर लिए जाते हैं, तो पहले उनको कॉपीराइट ओनर से जो है परमिशन लेनी पड़ती है, तब जाकर ही वो सॉन्ग्स को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। ऐसे उनके ऊपर कॉपीराइट स्ट्राइक देखने को मिल जाती है। अब कॉपीराइट कम इन 1957, और कॉपीराइट कब आया था, एक्ट कब आया था, 1957 में आया था। यूनिवर्सल कॉपीराइट सिंबल तो हमको पता है कि सी, सी के ऊपर क्या है, सर्कल, ये होता है यूनिवर्सल कॉपीराइट सिंबल। लेकिन साउंड रिकॉर्डिंग कॉपीराइट सिंबल कौन सा है, पी, पी के ऊपर क्या है, सर्कल, ये है हमारा sound recording copyright symbol. Terms of protection, अब प्रोटेक्शन की टर्म्स कितनी है, नॉर्मल जो है सिक्सटी ईयर्स है। In case of original literacy, अगर ओरिजिनल लिटरेसी की बात है तो लाइफ, उसकी लाइफ जितनी उसकी लाइफ है प्लस सिक्सटी ईयर्स उसकी क्या है, <clears throat> प्रोटेक्शन है। लेटेस्ट अमेंडमेंट कब गई थी, डन इन 2012। इसके अमेंडमेंट जो है लास्ट जो है 2012 में इसको अमेंड किया गया था। सो फ्रेंड्स यहीं तक था आज का हमारा लेक्चर जो है। सो, हो सकता है कि दो से तीन टॉपिक स्किप हो गए हों। सो फ्रेंड्स उसको मैं अलग से एक सेपरेट वीडियो में इंक्लूड कर लूँ, क्योंकि आज की वीडियो ज़्यादा लॉन्ग हो जाती, दैट्स वाई उसको दो तीन टॉपिक्स को स्किप कर दिया है। होप सो आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आपको लग रहा है कि ये आपके लिए यूज़फुल है तो। Thank you friends for watching.